हेलो बच्चों, आप सभी को मेरा नमस्कार। इंडिया के इस बेहतरीन चैनल Competition Wallah पर आपका मोस्ट वेलकम। हमारी सुपर सीरीज क्रैश कोर्स का आज थर्ड डे यानी थर्ड लेक्चर है। टू लेक्चर हमारे बहुत अच्छी तरीके से फिनिश हुए थे। थर्ड लेक्चर में हम कराने वाले हैं digestion and Absorption. इसका वेटेज, वेटेज पता होना चाहिए बेटा। इसका वेटेज मिनिमम टू क्वेश्चंस और मैक्सिमम फोर क्वेश्चंस का वेटेज है, ठीक है। टू का मतलब एट मार्क्स, फोर, फोर का मतलब ठीक है सिक्सटीन मार्क्स, तो बहुत ज्यादा वेटेज है, तो कंसेप्चुअल समझना। दूसरी बात और मैं बताऊंगा, यहां इस वही वेटेज तो है पर इसमें भी कुछ टॉपिक है उनका वेटेज बहुत ज्यादा है। जैसे टीथ से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी होती है, गैस्ट्रिक ग्लैंड से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी होती है। दो बहुत हॉट टॉपिक हैं इसके, क्वेश्चन आते ही आते हैं। अगर लास्ट ईयर के आप क्वेश्चंस देखोगे आपको मिलेंगे क्वेश्चन। प्रोसेस ऑफ digestion से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी होती है और लास्ट इसके अंदर जो क्वेश्चन बनता है डिसऑर्डर। तो ये चार टॉपिक हैं बेटा इसके जो बहुत हॉट टॉपिक हैं जहां से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी है, सबसे ज्यादा वेटेज है। तो इन चारों पॉइंट्स को, इन टॉपिक्स को तो एकदम ब्रेन में सेट करना ही करना है, ठीक है। तो हम digestion को आपके ब्रेन में with NCERT, with diagram, flow diagram, with concept एकदम सेट कराने वाले हैं हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो सीधी सी बात है, सबसे पहले हम बात करते हैं digestion. भाई digestion होता क्या है? भाई आप समझना मेरी बात, आप जिस फूड को इंटेक करते हो क्या वो डायरेक्टली एब्जॉर्ब होकर के ब्लड में ट्रांसफर हो सकता है? नहीं हो सकता। तो पहले उस फूड को उस फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा जिस फॉर्म में उसका Absorption पॉसिबल है। तो उस कॉम्प्लेक्स फूड का यानी नॉन एब्जॉर्बेबल फूड का एब्जॉर्बेबल फूड में कन्वर्जन ही digestion कहलाता है। क्लियर है बिल्कुल? किसकी हेल्प से? एंजाइम्स की हेल्प से। तो एंजाइम का रोल यहां पर क्या है? बायोकेमिकल प्रोसेस। क्लियर है बिल्कुल? तो बायोकेमिक, तभी तो हमने बोला digestion किस टाइप की मैकेनिज्म है। digestion एक मैकेनिकल एंड बायोकेमिकल प्रोसेस है। तो हर सिस्टम का आपको प्रोसेस तो पता होना चाहिए वो किस प्रोसेस पर वर्क करता है। तो digestion का पर्पस क्या है? कॉम्प्लेक्स फूड का सिंपल फूड में conversion with the help of mechanical process. अब मैकेनिकल प्रोसेस कहां होती है? भाई माउथ में आप फूड को क्या कर रहे हो, ठीक है, च्युइंग कर रहे हो, it is a mechanical process. Stomach में एंटर कर रहा है, स्टमक में चर्निंग हो रही है, it is a mechanical process. इसके अलावा पूरी इंटेस्टाइन के अंदर पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट हो रहे हैं, it is also mechanical process. Clear है बिल्कुल? फिर इस फूड को ब्रेक करने के लिए इस पर डिफरेंट टाइप के एंजाइम्स रिलीज हो रहे हैं, वो इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे बायोकेमिकल प्रोसेस। यानी मैकेनिकल और एंजाइमेटिकल ब्रेकडाउन बायोकेमिकल के थ्रू ही ये complex food simple absorbable food में कन्वर्ट हो सकता है या होता है, जो इंटेस्टाइन से एब्जॉर्ब होकर के आपको, ठीक है, एनर्जी, प्रोटीन सोर्स, ठीक है, या फैट सोर्स प्रोवाइड कराता है। तो ये वाली बात एकदम क्लियर है आपको कि एक्चुअल में digestion है क्या। तो प्रोसेस सबकी पता होनी चाहिए। तो फटाफट फिनिश करते जाते हैं, एक एक कंसेप्ट को क्लियर करते हुए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले बेटा हम बात करते हैं यहां पर digestion है क्या। मैंने बताया था कि मैक्रो यानी कॉम्प्लेक्स फूड का कॉम्प्लेक्स फूड का, मान लो ये कॉम्प्लेक्स फूड है, कॉम्प्लेक्स फूड का सिंपल एब्जॉर्बेबल फूड में कन्वर्जन, सिंपल एब्जॉर्बेबल फूड में कन्वर्जन, ठीक है, इसी को क्या बोलते हैं हम? Digestion. सिंपल एब्जॉर्बेबल फूड में कन्वर्जन Digestion, ठीक है। कॉम्प्लेक्स फूड नॉन एब्जॉर्बेबल होता है, कॉम्प्लेक्स नॉन एब्जॉर्बेबल किस पे कन्वर्ट कर रहे हो? सिंपल एब्जॉर्बेबल फूड। तो सीधी सी बात है, कॉम्प्लेक्स फूड का वही कॉम्प्लेक्स नॉन एब्जॉर्बेबल फूड का सिंपल एब्जॉर्बेबल फूड में कन्वर्जन किसकी प्रेजेंस में होता है? आप जानते हो वाटर। वाटर चाहिए, कौन करता है? एंजाइम्स। यानी ऐसे एंजाइम जो वाटर की प्रेजेंस में इस कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल एब्जॉर्बेबल फूड में कन्वर्ट कर रहे हैं बेटा, इन एंजाइम को इसलिए हम टर्म यूज करते हैं ऑल, ये आया हुआ क्वेश्चन है, all digestive enzyme are, all digestive enzymes are hydrolase, जो हाइड्रोलिसिस करते हैं, यानी हमारी गट में इस फूड को पानी पिला पिला के तोड़ा जाता है, यानी वाटर की प्रेजेंस में तोड़ा जाता है, यानी वाटर में बहुत एसेंशियल रोल प्ले करता है। इसलिए एनसीईआरटी की लाइन नोटेबल पॉइंट में लिखी है मैंने इसको, तो इसको क्वेश्चन अभी तक नहीं बना पर बनने की प्रोबेबिलिटी है। The water we take in play an important role in metabolic process, यानी वाटर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इस मेटाबॉलिक प्रोसेस, क्योंकि मेटाबॉलिक प्रोसेस टू टाइप के होते हैं, कैटा मतलब ब्रेकडाउन, एटा मतलब एना मतलब ठीक है जुड़ना। तो कैटा और एना, तो यहां मेटाबॉलिक प्रोसेस की कैटाबॉलिज्म चल रही है, कैटाबॉलिक प्रोसेस चल रही है, यानी फूड का ब्रेकडाउन चल रहा है। तो फूड के ब्रेकडाउन में वाटर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि वाटर की प्रेजेंस में ही ये ब्रेक होता है, क्योंकि सारे के सारे एंजाइम हाइड्रोलेज होते हैं जो हाइड्रोलिसिस करते हैं। तो Digestion समझ में आया होगा भाई, मैकेनिकल और बायोकेमिकल प्रोसेस क्यों है, एकदम क्लियर। अब फाइनली हम बात करते हैं इस कॉम्प्लेक्स फूड को सिंपल फूड में तोड़ने के लिए जो ट्रैक है बेटा उसको एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं। तो यहां एलिमेंट्री कैनाल को भी आप थ्री पार्ट में डिवाइड कर सकते हो, फोर गट, मिड गट और हाइंड गट, ठीक है, तो आप डिवाइड कर सकते हो इसको। तो एलिमेंट्री कैनाल की अगर मैं बात करता हूं तो एलिमेंट्री कैनाल को भी आप डिवाइड कर सकते हो थ्री पार्ट के अंदर, इसी में ऐड कर देते हैं।
Foregut, midgut और hind gut. Foregut, midgut, hindgut. अगर मैं फोर गट की बात करता हूं तो हमारा अपर वाला पार्ट फोर गट है जिसका ओरिजिन एक्टोडर्मल होता है। मिड गट वाला जो पार्ट है, मिडल वाला, मोस्टली मिड गट ही है जिसका ओरिजिन आप बोलोगे एंडोडर्मल होता है। और हाइंड गट जिसमें एनल कैनाल और एनस होता है उसका ओरिजिन अगेन एक्टो, यानी फोर गट और हाइंड गट का ओरिजिन एक्टो और मिड गट का ओरिजिन एंडोडर्मल होता है। अब गट में यानी एलिमेंट्री कैनाल में जो मोस्टली एनसीईआरटी ने एक्सप्लेन किया है, जैसे क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो हम बात करेंगे किसके अंदर, यहां पर टीथ, या जो डिटेल पढ़ने वाले हैं बेटा हम किसका पढ़ने वाले हैं, टीथ का। टीथ को हम डिटेल में लेके चलने वाले हैं। तो एलिमेंट्री कैनाल कहां से स्टार्ट होती है, माउथ से स्टार्ट होती है और कहां तक रन करती है, एनस तक। तो माउथ टू एनस हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। तो सबसे पहले हम कवर किसको करने वाले हैं माउथ के अंदर, टीथ। तो टीथ से स्टार्ट करते हैं, जहां से क्वेश्चन बनेगा। तो कैविटी या ओरल कैविटी, बकल कैविटी या ओरल कैविटी एक ही बात होती है। तो ओरल कैविटी हैज, ठीक है, numerous of teeth and muscular tongue. तो पहले हम टीथ की बात करते हैं कि types of teeth in human. Human में थ्री टाइप के टीथ हो सकते हैं। कौन कौन से बेटा, जैसे डाइफायोडोंट, डाइफायोडोंट, जैसे थीकोडोंट, थीकोडोंट, जैसे बेटा हेटेरोडोंट, हेटेरोडोंट। वो हेटेरोडोंट भी अगेन फोर टाइप के हो सकते हैं, फोर टाइप्स, क्योंकि एनसीईआरटी ने हेटेरोडोंट को एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है। तो थीकोडोंट तो समझ में आए होंगे बेटा। थीकोडोंट का मतलब जो सॉकेट में फिक्स होते हैं वो थीकोडोंट हैं। डाइफायोडोंट का मतलब जिनके टू सेट होते हैं, यानी मिल्क टीथ और एडल्ट टीथ। तो डाइफायोडोंट हेटेरो यानी डिफरेंट टाइप के होते हैं, इंसिसर, कैनाइन, प्रीमोलर, ठीक है। तो डाइफायोडोंट भी समझ में आया होगा आपको। डाइफायोडोंट होते हैं बेटा, थीकोडोंट होते हैं और हेटेरोडोंट होते हैं, क्योंकि डिफरेंट टाइप के होते हैं जो हम आगे बताने वाले हैं। तो तीनों को हम एक्सप्लेन करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले हम बात करते हैं डाइफायोडोंट। नंबर वन, डाइफायोडोंट। अगर हम डाइफायोडोंट टीथ की बात करते हैं, डाइफायोडोंट का मतलब है टू सेट ऑफ टीथ। भाई टू सेट होते हैं टीथ के। अगर हम दोनों सेट की बात करते हैं, कौन कौन से सेट होते हैं टीथ के, समझना मेरी बात।
एक तरफ तो हम दिखा देंगे प्राइमरी डेंटिशन, प्राइमरी डेंटिशन, एक तरफ दिखाएंगे सेकेंडरी डेंटिशन, सेकेंडरी डेंटिशन। ये क्या अंतर होता है प्राइमरी डेंटिशन और सेकेंडरी डेंटिशन में, समझो। प्राइमरी डेंटिशन को हम और क्या क्या बोल सकते हैं? प्राइमरी डेंटिशन को हम बोल सकते हैं, समझना, टेम्परेरी, टेम्परेरी या डेसिडुअस, डेसी एनसीईआरटी के लाइन है, डेसिडुअस, टेम्परेरी, या मिल्क टीथ भी बोल सकते हो, या मिल्क टीथ भी बोल सकते हो, मिल्क टीथ। जबकि अगर हम सेकेंडरी डेंटिशन की बात करते हैं बेटा, तो सेकेंडरी डेंटिशन को हम परमानेंट टीथ बोलते हैं, या हम इसको एडल्ट टीथ भी बोलते हैं, समझना। तो एक्चुअल में डाईफायोडोंट का मतलब होता है ह्यूमन के टीथ डाईफायोडोंट होते हैं, यानी दो सेट होते हैं, एक तो भाई मिल्क वाले टीथ, ठीक है, एक परमानेंट टीथ, ठीक है। मिल्क वाले टीथ को हम डेसिडोस भी बोल सकते हैं, इसको टेम्परेरी भी बोल सकते हैं क्योंकि ब्रेक होकर दोबारा फिर आते हैं, ठीक है। और प्राइमरी डेंटिशन भी बोल सकते हैं, जबकि सेकेंडरी डेंटिशन परमानेंट होता है, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं सबसे पहले प्राइमरी डेंटिशन की, समझना, प्राइमरी डेंटिशन की बात कर रहे हैं तो प्राइमरी डेंटिशन में नंबर ऑफ टीथ कितने होते हैं? तो प्राइमरी डेंटिशन में नंबर ऑफ टीथ होते हैं बेटा ट्वेंटी। कैसे होते हैं, कितने टीथ होते हैं? ट्वेंटी। तो इन ट्वेंटी टीथ को अगर मैं एक्सप्लेन करूं तो इसमें देखो इंसाइसर होते हैं बेटा, प्लस कैनाइन होते हैं, प्लस प्रीमोलर नहीं होते पर मोलर होते हैं। इंसाइसर कितने होते हैं यहां पर? इंसाइसर बेटा ऑलवेज टू होते हैं भाई, अपर हाफ या लोअर हाफ में टू ही होंगे, ठीक है। कैनाइन हमेशा सिंगल होता है, और मोलर, यहां पर जो मोलर होते हैं वो कितने होते हैं? ओनली टू मोलर होते हैं, क्योंकि थर्ड मोलर नहीं होता। तो टोटल टीथ कितने हो गए यहां पर? आप बोलोगे फाइव, हाफ जॉब में भाई अपर हाफ ले लो या लोअर हाफ ले लो, तो upper half, upper half, lower half, lower half, आप समझ गए ना। तो फाइव इंटू फोर करना होगा तो टोटल टीथ कितने हो जाएंगे? ट्वेंटी। तो ये ट्वेंटी टीथ होते हैं बेटा, ये मिल्क टीथ होते हैं, यानी बच्चों के अंदर इंसाइसर होते हैं, बच्चों में कैनाइन होते हैं, मोलर सिर्फ दो ही होते हैं। थर्ड मोलर अक्कल दाढ़ विजडम टीथ बच्चों में नहीं होता, पता है आपको, ठीक है। यानी यहां पर क्या एब्सेंट है, तो ये आपको ध्यान रखना है। एब्सेंट क्या है, बच्चों में क्या नहीं होता, ये भी तो पता होना चाहिए। यानी यहां पर premolar and third molar.
ये दोनों क्या होते हैं बेटा? ये दोनों एब्सेंट होते हैं। यानी अगर आपसे कहा जाए कि primary which of the following teeth absent in case of primary dentition या इन केस ऑफ टेम्परेरी या डेसिडुअस या मिल्क टीथ, तो आप लोग के प्री मोलर एब्सेंट होते हैं और थर्ड मोलर एब्सेंट होता है। Which of the teeth, which of the following teeth present in primary dentition? Incisor होते हैं, कैनाइन होते हैं और मोलर होते हैं। ठीक है, ये तो हमने हाफ जो की बात की है, अपर हाफ या लोअर हाफ। ठीक है, तो हाफ का मतलब है half half, lower half half, into four कर दोगे, टोटल ट्वेंटी टीथ हो गए। एक बात क्लियर है। अब बात हम करते हैं किसकी? परमानेंट। अगर हम परमानेंट की बात करते हैं तो परमानेंट में नंबर ऑफ टीथ कितने होते हैं? यहां होते हैं नंबर ऑफ टीथ थर्टी टू, क्योंकि हम एडल्ट भी एडल्ट हैं तो एडल्ट में कितने टीथ होंगे? थर्टी टू टीथ होंगे। तो थर्टी टू टीथ में ध्यान रखना है आपको, ट्वेंटी टीथ तो वो हैं जो रिप्लेस होकर के, भाई पहले यहां थे, अब ये क्या हो गए भाई, बचपन में थे, टूटे और वापस आकर के एडल्ट में फिर बन गए। यानी पहले ये मिल्क टीथ का पार्ट थे, यानी पहले ये प्राइमरी डेंटिशन का पार्ट थे, बाद में परमानेंट डेंटिशन का पार्ट बन गए। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, number of teeth which present in both dentition. आप बोलोगे twenty teeth which present in both dentition, क्योंकि बचपन में थे, टूटे, फिर बाद में आए, फिर वापस नहीं टूटेंगे, अब ये परमानेंट टीथ का पार्ट हो गए, परमानेंट एडल्ट टीथ का पार्ट हो गए। ठीक है, अब रिमेनिंग कौन से बचे? जो यहां नहीं है वही तो बचेंगे। तो यहां कौन कौन नहीं है आपके सामने है। यहां बेटा अब रिमेनिंग जो बचे, ठीक है, उसको देख लेते हैं। यानी अब जो रिमेनिंग यहां पर आएंगे बेटा ट्वेल्व टीथ आएंगे, तो ट्वेल्व और ट्वेंटी मिलाकर के कितने हो जाएंगे? थर्टी टू। तो ये ट्वेल्व टीथ कौन से हैं? तो ये ट्वेल्व टीथ वो हैं बेटा जो प्राइमरी डेंटिशन में नहीं थे, मतलब यहां पर प्री मोलर है और यहां पर थर्ड मोलर है। एकदम क्लियर है। प्री मोलर आप जानते हो कितने होते हैं? प्री मोलर दो होते हैं और थर्ड मोलर आप जानते हो एक ही है, तो दो और एक कितने हो गए? तीन। ठीक है, इंटू फोर करना होगा तो टोटल टीथ कितने हो जाएंगे? ट्वेल्व। यानी ये ट्वेल्व टीथ वो टीथ हैं बेटा जो सिर्फ लाइफ में एक ही बार आते हैं। क्लियर है बिल्कुल। तो क्वेश्चन आएगा नंबर ऑफ टीथ, ठीक है, which appear only in single time, ठीक है, इन लाइफ, तो आप बोलोगे ट्वेल्व टीथ। और क्या बोलते हैं इसलिए इनको? मोनोफायोडॉन्ट, क्योंकि एक ही बार आ रहे हैं, मोनोफायोडॉन्ट लिख देते हैं इसको भी। तो इनकी अगर हम बात करते हैं इनको क्या बोलेंगे? मोनोफायोडॉन्ट, मोनोफायोडॉन्ट यानी वो टीथ जो लाइफ में सिर्फ और सिर्फ एक बार आते हैं बेटा, मोनोफायोडॉन्ट। ठीक है, तो एक बात क्लियर हो गई।
मोनोफायोडोंट 12 होते हैं जिसमें प्री मोलर और मोलर होते हैं, ठीक है, प्री मोलर और थर्ड मोलर होते हैं, इसको अक्कल दाढ़ या विजडम टीथ बोलते हैं। तो एकदम क्लियर है कितने टीथ रिप्लेस हो रहे हैं बेटा, ठीक है। इनको परमानेंट बोलते हैं क्योंकि दोबारा नहीं आते, एक ही बार बन गए अब दोबारा नहीं आएंगे, ठीक है। जिसमें से 20 तो रिप्लेस होकर के आए हैं और 12 नॉन रिप्लेसिंग है, इसलिए इनको मोनोफायोडोंट बोलते हैं। तो कई तरीके से क्वेश्चन बन सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। फाइनली हम आगे बढ़ते हैं। अच्छा, एक क्वेश्चन और बनेगा, तो ये तो हो गया डाईफायोडोंट वाला कंसेप्ट, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, डाईफायोडोंट के बाद थीकोडोंट तो आप समझ ही गए, thecodont teeth present in socket, teeth present in socket. चलो ठीक है, हमारे टीथ थीकोडोंट होते हैं, सॉकेट में प्रेजेंट होते हैं, क्रोकोडाइल के भी थीकोडोंट होते हैं। और नंबर थर्ड ध्यान रखना है आपको, हेटेरोडोंट। हेटेरोडोंट एनसीईआरटी ने दे रखा है हेटेरोडोंट। कितने टाइप के हेटेरोडोंट होते हैं? फोर टाइप के होते हैं भाई। हेटेरो मतलब डिफरेंट टाइप्स, ठीक है, हेटेरो का मतलब ये होता है डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीथ। तो इस डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीथ में क्या क्या आ जाएंगे, ठीक है, A incisor, B canine, C premolar, D molar. यानी इंसेसर को रिप्रेजेंट करेंगे बेटा आई से, इसको रिप्रेजेंट करेंगे सी से, इसको रिप्रेजेंट करेंगे पीएम से और इसको एम से, कैपिटल एम से। ये आपको पता ही है, ठीक है। अगर हम, ये तो आप जानते हो भाई, इंसेसर कटिंग टीथ होते हैं, कैनाइन टियरिंग टीथ होते हैं, ये ग्राइंडिंग टीथ होते हैं। पर हम यहाँ रूट की बात कर लेते हैं, ये बेसिक बात तो पता ही है आपको। तो अगर मैं इंसेसर के अंदर रूट की बात करता हूं, रूट, अगर हम इंसेसर में नंबर ऑफ रूट की बात करते हैं बेटा, तो ध्यान रखना यहां पर, ठीक है, वन रूट होगी। कैनाइन के अंदर बात करते हैं, कैनाइन के अंदर भी वन रूट ही होगी, अपर लोअर हो या लोअर हो, ठीक है। हाँ, प्री मोलर और मोलर के केस में चेंज देखने को मिलेगा दोनों ही जॉ में, अपर और लोअर के केस में, ये आपको याद रखना है। यहां से क्वेश्चन बन सकता है क्योंकि एनसीईआरटी में दे रखा है। अगर मैं अपर जॉ की बात करता हूं, अपर जॉ, लोअर जॉ, ऐसे यहां पर upper jaw and lower jaw.
तो ध्यान रखना है बेटा, अगर हम बात करते हैं प्री मोलर, ठीक है, ये छोटे छोटे होते हैं, कंपैरेटिव मोलर छोटे होते हैं प्री मोलर, तो ऊपर वाला जॉ होगा तो उसमें नंबर ऑफ रूट टू होंगे, बट निचले वाले जॉ में जो प्री मोलर लगे होंगे नंबर ऑफ रूट वन होंगे। हमेशा लोअर जॉ में जो प्री मोलर होते हैं या मोलर होते हैं, number of root upper jaw से एक कम होता है, क्योंकि ऊपर किसी को होल्ड करना है तो आपको, ठीक है, स्ट्रांगनेस ज्यादा देने होगी तो नंबर ऑफ रूट ज्यादा होगा, ऐसे याद रखना आपको। अपर टू तो लोअर वन, तो इससे बड़े तो उससे ज्यादा होंगे, तो यहां पर अपर टू की जगह क्या हो जाएंगे थ्री, और लोअर में क्या होगा एक कम यानी टू। यानी ये रूट का कंसेप्ट ध्यान रखना है। इंसिसर कैनाइन के अंदर तो एक ही रूट होती है, पर प्री मोलर और मोलर में अपर में टू तो लोअर में वन, अपर में थ्री तो लोअर में टू। अब आपको सर एनसीईआरटी में कहां दे रखा है, अब देखो एनसीईआरटी में डायरेक्टली रूट पर क्वेश्चन बनता है। अगर हम एनसीईआरटी की बात करते हैं तो पहला क्वेश्चन तो जो बनता है ये इसको इरेज कर देंगे। वन एंड टू क्या है भाई, वन एंड टू इंसिसर, आप समझ गए होगे भाई। थ्री नंबर क्या है, कैनाइन, ठीक है, एक ही होता है। प्रीमोलर कितने होते हैं, प्रीमोलर आपको पता है आपको प्रीमोलर दो होते हैं, नंबर वन एंड नंबर टू, ये प्रीमोलर है। तो प्रीमोलर कितने हो गए, प्रीमोलर बेटा टू टीथ प्रीमोलर हो गए। फिर थ्री मोलर होते हैं, वन टू थ्री, जिसमें ये थर्ड अक्कल दाढ़, ठीक है, विजडम टीथ। तो मोलर कितने हो गए, थ्री। तो एकदम आप अगर आपको इरेज भी कर देंगे तो आप इन नंबरिंग के बेस पर आइडेंटिफाई कर सकते हो कौन कैनाइन है, कौन प्रीमोलर है, कौन मोलर है। अब रूट अगर आपको इरेज करके ये पूछते हैं कौन सा टीथ है बेटा, तो एक ही रूट है, तो ये इंसिसर भी हो सकता है और कैनाइन भी हो सकता है, ठीक है। अब यहां बात करते हैं, अच्छा नंबर वन दे रखा है, नंबर वन का मतलब है ये इंसिसर को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। ये नंबर थ्री दे रखा है, थ्री पे क्या है, ये कैनाइन को रिप्रेजेंट करता है, नंबर थ्री कैनाइन को रिप्रेजेंट करता है। नंबर फोर, नंबर फोर पर क्या है, प्रीमोलर, तो ये प्रीमोलर को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। नंबर सिक्स, नंबर सिक्स मोलर, तो ये मोलर को रिप्रेजेंट करता है। अब आप समझ पा रहे होगे, नंबरिंग से ही क्वेश्चंस बढ़िया बनते हैं, ठीक है। प्री मोलर के केस में कितने रूट दिख रहे हैं आपको, भाई यहां पर आपको टू रूट दिख रहे हैं, ठीक है, एक ये है और एक पीछे है, तो टू रूट दिख रहे हैं बेटा। तो यहां कंडीशन टू भी हो सकती है और लोअर में वन भी हो सकती है। मोलर में आपको थ्री दिख रहे हैं, यानी अपर में टू हो सकते हैं और लोअर में थ्री हो सकते हैं, यानी मैक्सिमम थ्री या मैक्सिमम टू। तो आप समझ पा रहे होगे अपर और लोअर में डिफरेंस रहता है, बस वो आइडेंटिफाई करना है। इस डायग्राम से बहुत बढ़िया क्वेश्चन बनता है और गलती हो जाती है, बट अब नहीं होगी। एक क्वेश्चन और बनता है यहां पर, ठीक है, इंसिसर कैनाइन प्रीमोलर मोलर समझा ही दिया मैंने। अब क्वेश्चन बनता है डेंटल फॉर्मूला। तो डेंटल फॉर्मूला हम कैसे निकालते हैं, number of teeth in upper half jaw upon number of teeth in lower half jaw. Upper half jaw में नंबर ऑफ टीथ और लोअर हाफ जॉ। अभी हाफ की बात कर रहे हैं, हाफ का मतलब बट जस्ट इधर भी उतने ही होंगे। तो ह्यूमन के केस में हम पहले फॉर्मूला लिख लो, dental formula is equal to होता क्या है, dental formula is equal to number of teeth in हमारा अपर हाफ। तो कैसे लिखेंगे, incisor canine premolar molar upon incisor canine premolar molar. Number of teeth in upper half and number of teeth in lower half, sequence ये रहेगी, ठीक है। तो अगर हम आपसे पूछें ठीक है, डेंटल फॉर्मूला ऑफ एडल्ट, तो एडल्ट के डेंटल फॉर्मूला आप देखोगे, अपर हाफ देख लेते हैं। तो अपर हाफ में भाई इंसिसर कितने होते हैं? टू, कैनाइन कितना होता है? वन, भाई प्रीमोलर कितने होते हैं? टू, और मोलर कितने होते हैं? थ्री। क्लियर है? तो incisor one, canine, sorry incisor two, canine one, premolar two और मोलर थ्री। तो आप समझ गए अपर हाफ की बात चल रही है। तो अपर हाफ के अंदर सीक्वेंस ये लिखनी होगी, incisor two, canine one, premolar two, molar three. पर ह्यूमन के केस में सेम सीक्वेंस लोअर में भी होती है, टू वन टू थ्री। तो कितने हो जाएंगे बेटा अपर हाफ और लोअर हाफ में? Three four five six seven eight, eight upon eight. तो आपको अगले हाफ के लिए टू टू का इंटू भी तो करना होगा। जब इनको काउंट करोगे तो कितने बैठेंगे? थर्टी टू। तो निकालना किस तरीके से होता है ये समझ में आ गया होगा। तो डेंटल फॉर्मूला एडल्ट का कितना होता है? Two one two three upon two one two three. अगर ऐसे हम आपसे पूछें कि मिल्क टीथ का डेंटल फॉर्मूला क्या होगा, ये कभी-कभी ऐसे भी पूछ सकता है, ये वो टीथ हैं जो लाइफ में टू टाइम आते हैं, तो इनको डाईफायोडोंट भी बोल सकते हो, ऐसे भी पूछ सकता है वो, तो आप कंफ्यूज मत होना। डाईफायोडोंट टू टाइम, टू सेट भी बोल सकते हैं और टू टाइम भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो मिल्क टीथ बोल सकता है, डेसिडुअस टीथ बोल सकता है, कुछ भी बोल सकता है। तो कितने टीथ होते हैं ये? ट्वेंटी टीथ होते हैं। तो इनका डेंटल फॉर्मूला कैसे निकालोगे आप? निकालो, ठीक है भाई। अगर मैं मिल्क टीथ की बात करता हूं, समझना, हम मिल्क टीथ की बात करते हैं तो बच्चों के अंदर इंसिसर होते हैं, बच्चों में कैनाइन होते हैं, बच्चों में प्रीमोलर नहीं होते, जीरो, पर बच्चों में मोलर होते हैं, कितने होते हैं? टू। क्लियर है बिल्कुल, टू वन जीरो टू। तभी तो बताया था हमने कि प्राइमरी डेंटिशन में फाइव अपर हाफ में और फाइव लोअर हाफ में, इंटू टू इंटू टू, तो टोटल कितने हो गए? ट्वेंटी टीथ हो गए। समझ पाए होगे आप, ठीक है। यानी बच्चों में प्री मोलर और थर्ड मोलर नहीं होते, ठीक है, एकदम क्लियर कट होगा आपको। फाइनली आगे बढ़ते हैं। अब डेंटल फॉर्मूला ऑफ मोनोफायोडोंट टीथ के बारे में बात कर रहा है। मोनोफायोडोंट का मतलब है ट्वेल्व टीथ की बात कर रहा है। मोनोफायोडोंट का मतलब है उन टीथ की बात कर रहा है जो लाइफ में ओनली और ओनली सिंगल टाइम आते हैं, ओनली सिंगल टाइम आते हैं, ठीक है, वो मोनोफायोडोंट है। और आप जानते हो वो कौन से टीथ हैं जो मोनोफायोडोंट हैं? प्री मोलर और थर्ड मोलर। तो डेंटल फॉर्मूला कैसे लिखोगे इसके केस में? आप समझ गए होगे भाई, मोनोफायोडोंट में इंसिसर नहीं आते, मोनोफायोडोंट के अंदर प्री मोलर कैनाइन भी नहीं आते, प्री मोलर आते हैं कितने? टू। मोलर में सिर्फ एक आता है, थर्ड मोलर वन। तो फॉर्मूला क्या होगा? जीरो जीरो टू वन, यानी थ्री अपॉन थ्री, तो इंटू टू इंटू टू, तो टोटल कितने हो गए? ट्वेल्व टीथ। तो ये ट्वेल्व टीथ होते हैं बेटा, मोनोफायोडोंट होते हैं बेटा, ठीक है, लाइफ में ओनली सिंगल टाइम ही आते हैं, समझ पाए होगे। ऐसे ही आपसे पूछता है सिक्सटीन ईयर ओल्ड, तो जो अगर सोलह साल का कोई बच्चा है तो एक्चुअल में सत्रह भी बोल सकते थे, क्योंकि अठारह के आसपास थर्ड मोलर आने की प्रोबेबिलिटी होती है, अठारह से इक्कीस के बीच में थर्ड मोलर आ जाता है, ठीक है। तो अगर सोलह दे रखा है तो समझ लो थर्ड मोलर की बात नहीं कर रहा, तो यहां पर फॉर्मूला क्या बनेगा भाई, इसमें इंसिसर होंगे, कैनाइन होंगे बेटा, प्री मोलर भी यहां पर प्रेजेंट होंगे, पर मोलर टू ही होंगे, अभी थर्ड मोलर नहीं आया, अभी थर्ड मोलर नहीं आया। Seven upon seven into two into two, तो टोटल कितने टीथ हो गए? Twenty eight. मतलब अगर अठारह से नीचे, ठीक है, सोलह के आसपास की बात करता है तो समझ लेना थर्ड मोलर एब्सेंट दिखाना है आपको, ठीक है, क्योंकि वो तो अक्कल दाढ़ है, विजडम टीथ, अब अठारह और इक्कीस के बीच में आएगी। तो डेंटल फॉर्मूला कैसे निकालते हैं, सीधा कंसेप्ट, कोई दिक्कत ही नहीं है, पहले ही हमने क्लियर कर दिया। फाइनली आगे बढ़ते हैं, नंबर ऑफ, अच्छा कुछ क्वेश्चंस हैं, number of teeth which are monophyodont in man. अब बताओ मोनोफायोडोंट कितने टीथ, टीथ होंगे? मोनोफायोडोंट का मतलब है ओनली एक ही बार आते हैं, ट्वेल्व टीथ, ये मोनोफायोडोंट होते हैं, ठीक है। In human primary dentition is different from permanent dentition. क्या अंतर होता है दोनों डेंटिशन में? भाई ट्वेंटी तो दोनों में कॉमन होते हैं, ठीक है, पर एक teeth premolar, premolar only और ओनली परमानेंट डेंटिशन में होता है, प्राइमरी डेंटिशन में प्रीमोलर नहीं होता। मोलर तो दोनों जगह मिल जाएंगे, पर प्रीमोलर ओनली प्रेजेंट इन, ठीक है, secondary dentition. What is the total number of teeth that are found in both the dental formula? बताया ना भाई कितने टीथ हैं दोनों में मिलेंगे, twenty teeth, twenty teeth both dental formula में प्रेजेंट मिलेंगे। टंग, भाई टंग में तो ज्यादा कुछ है नहीं, पर आप समझ लो फिर भी हम बता देते हैं आपको। भाई टंग होती क्या है? टंग एक फ्रीली मूवेबल मस्कुलर ऑर्गन है, ठीक है, तो एनसीईआरटी की लाइन आपको ध्यान रखनी है, freely movable muscular organ, freely movable muscular organ है बेटा टंग, ठीक है। मैस्टिकेशन ऑफ फूड में हेल्प करती है, attach to the floor of oral cavity by frenulum, frenulum के थ्रू ओरल कैविटी से अटैच होता है। फ्रेन्यूलम होता क्या है? टंग के नीचे वाला जो पार्ट जो टंग को ओरल कैविटी से कनेक्ट करके रखता है, इसको फ्रेन्यूलम बोलते हैं, ठीक है। अगर इसका डायग्राम बनाओगे तो टंग के सरफेस पर इस तरीके से आपको ये प्रोजेक्शंस देखने को मिलते हैं, ऐसे प्रोजेक्शंस टंग की सरफेस पे आपको प्रोजेक्शंस मिलते हैं। इन प्रोजेक्शंस को बोलते हैं पेपिले। तो पेपिले टंग की सरफेस पर होते हैं बेटा, ठीक है। प्रोजेक्शंस, वही हमने बात, स्मॉल प्रोजेक्शंस, इनको क्या बोलते हैं? पेपिले। तो ये पेपिले आपको दिख रहे होंगे, पेपिले।
और इन पेपिले के ऊपर वही पेपिले किसको बेयर करते हैं? पेपिले बेयर करते हैं सेंसरी पार्ट को। सेंसरी पार्ट यहां पर क्या है? यहां जो सेंसरी पार्ट है वो टेस्ट बड है। आप समझ रहे हो ना मेरी बात? तो पेपिले टेस्ट बड को बेयर करते हैं। कुछ पेपिले ऐसे भी होते हैं जो बहुत बड़े होते हैं, उन पर नंबर ऑफ टेस्ट बड बहुत ज्यादा होते हैं। कुछ पेपिलों पर नंबर ऑफ टेस्ट बड कम होते हैं, पर कुछ पेपिले ऐसे भी होते हैं उनके ऊपर टेस्ट बड होते ही नहीं है। और टेस्ट बड से, भाई टेस्ट बड क्या है? सेंसरी पार्ट। तो इनसे क्या निकलते हैं? इनका कनेक्शन कितना होता है? Branch of neuron. ये ब्रांच ऑफ न्यूरॉन सीधा कनेक्ट होके कहां जा रहे हैं? ये सब ब्रेन में जा रहे हैं। समझ गए होगे? ये सब क्या है? ग्रीन करके दिखा रखे हैं, ठीक है। ये है टेस्ट बड। ये वाली बात भी क्लियर है। Projection called papillae, some of which bear taste bud. कुछ के पास टेस्ट बड होते हैं पर कुछ के पास टेस्ट बड नहीं भी होते। ये सरफेस एरिया इंक्रीज करने का का, काम करते हैं और टंग की सरफेस को रफ बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, जिससे कि अच्छे से फूड मैस्टिकेट हो पाए। फेरिंग्स, फेरिंग्स तो कॉमन है बेटा, ठीक है। अगर हम फेरिंग्स की बात करते हैं तो pharynx is a common passage for air and food. तो एयर और फूड के लिए जो कॉमन पैसेज होता है बेटा, इसी को तो हम फेरिंग्स बोलते हैं। तो यहां नेजो, ये ठीक है। तो अगर हम फेरिंग्स की बात करते हैं, ये फेरिंग्स है। It is a common passage for air and food. भाई यहां से फूड भी इसमें एंटर करेगा, ठीक है, और एयर भी एंटर करेगी, यानी एयर के लिए भी कॉमन पैसेज है और फूड के लिए भी कॉमन पैसेज है। इसी को हम फेरिंग्स टर्म यूज करते हैं, ठीक है। तो the oral cavity lead into a short pharynx, ठीक है। तो अगर हम फेरिंग्स की बात करते हैं तो इसमें ध्यान रखना है आपको, भाई ये तो मान लो ट्रैकिया है, तो ये ईसोफेगस, और ट्रैकिया को कवर करने के लिए बेटा एक फ्लैप होता है यहां पर, ये फ्लैप लाइक स्ट्रक्चर, इसको हम क्या बोलते हैं? एपीग्लॉटिस, क्योंकि ट्रैकिया की ओपनिंग को हम बोलते हैं ग्लॉटिस, इसको हम बोलेंगे ग्लॉटिस। तो इसके फ्लैप जो उसको कवर करता है क्या बोलेंगे इसको? एपीग्लॉटिस, एपीग्लॉटिस। और ईसोफेगस की जो ओपनिंग होती है इसको बोलते हैं गलेट, गलेट। तो समझ में आया होगा बेटा, फेरिंग्स इज अ भाई कॉमन पैसेज है, किस किस के लिए कॉमन है? Passage for air and food, main line यही है, ठीक है। और स्केलेटल मसल से मिलकर के बना होता है, मेनली फेरिंग्स का फॉर्म में किससे होगा? Skeletal muscles.
जो आपके कंट्रोल में होता है, ठीक है। यहाँ कार्टिलेजिनस फ्लैप होता है, एपिग्लॉटिस समझाई दिया, prevent the entry of food into glottis, कहीं ग्लॉटिस में फूड एंटर ना कर जाए, तो जब आप फूड को डीग्लूटिनेट करते हो, निगलते हो, तो उस समय ये एपिग्लॉटिस ग्लॉटिस को कवर कर लेता है, फूड सीधा ईसोफेगस में एंटर करता है, ट्रैकिया में नहीं ओपन कर, एंटर करता। Opening of wind pipe during the swallowing of food, एकदम क्लियर। फाइनली आगे बढ़ते हैं, ईसोफेगस। भाई ईसोफेगस इसको फूड पाइप भी बोलते हैं, 20 टू 25 सेंटीमीटर की लेंथ होती है। ईसोफेगस की भी अगर हम बात करते हैं बेटा, तो ये मस्कुलर फेरिंग से कनेक्टेड होता है ऊपर, ठीक है, और नीचे आकर के ये स्टमक से कनेक्टेड होती है, ईसोफेगस स्टमक से कनेक्टेड होती है। तो स्टमक जहां स्टमक से कनेक्टेड होती है तो यहां पर एक स्फिंक्टर होता है, कार्डियक स्फिंक्टर, ठीक है, तो ध्यान रखना है। और फाइनली यहां ड्यूडेनम होती है, तो ड्यूडेनम के पास भी यहां एक स्फिंक्टर होता है, पाइलोरिक स्फिंक्टर, ये आप जानते ही हो, ठीक है। तो ईसोफेगस एक 20 टू 25 सेंटीमीटर एक फूड पाइप है बेटा, ठीक है, जिसमें आप जानते हो इसका जो अपर वन थर्ड पार्ट है इसमें तो स्केलेटल मसल्स होते हैं, but lower two third part है यहां पर स्मूथ मसल्स होते हैं, यानी अपर पार्ट जो फेरिंग से कनेक्टेड है, ठीक है, वो हमारे कंट्रोल में है। वहां पर वहां जो मूवमेंट होते हैं डीग्लूटिनेट, सॉलोइंग ऑफ फूड, जब खाने को आप निगलते हो तो अपनी इच्छा से निगलते हो, तो उसमें कॉन्ट्रैक्शन करके ये फूड को कहां एंटर कराता है, ईसोफेगस में। और ईसोफेगस कहां लेके जाती है उसको, स्टमक में। यानी जब फूड को आप डीग्लूटिनेट करते हो, ठीक है, या सॉलोइंग करते हो, तो उस समय फेरिंग्स के मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन होता है, जो एक रिफ्लेक्शन के थ्रू उस फूड को कहां पहुंचाता है, स्टमक में। किसके थ्रू, ईसोफेगस। बस, क्योंकि ईसोफेगस में ध्यान रखना digestion और absorption both are absent. Oesophagus में digestion और Absorption नहीं होता, ये ओनली एक फूड पाइप है जो मस्कुलर फेरिंग्स से कनेक्टेड है और कहां तक जुड़ रहा हुआ है, स्टमक तक। स्टमक, भाई स्टमक में एक लाइन बस पूछी जाती है जो काम की है, क्या ये जे शेप होता है, जे शेप होता है, मस्कुलर ऑर्गन है which store food for 4 to 5 hours, यानी 4 टू 5 आवर्स के लिए ये फूड को स्टोर करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, ठीक है। तो इसको हम बस मेन लाइन ये है, ठीक है। अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं, अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो ईसोफेगस, और ईसोफेगस ये कनेक्टेड हुई स्टमक से ऐसे, ये ड्यूडेनम, ठीक है। यहां पे दो स्फिंक्टर होंगे, एक स्फिंक्टर यहां आ गया, एक स्फिंक्टर यहां आ गया, ठीक है। ये एक स्फिंक्टर है, एक ये स्फिंक्टर है, ठीक है। यहां ये भी दिखा देते हैं, चलो शी शेप ड्यूडेनम आ जाएगी, ये ईसोफेगस है, ठीक है। अब स्फिंक्टर यहां ध्यान रखना है आपको दोनों स्फिंक्टर के बारे में। इसको तो बोलते हैं बेटा पाइलोरिक स्फिंक्टर, इसको बोलते हैं कार्डियक या गैस्ट्रोइसोफेगल स्फिंक्टर, ठीक है, कार्डियक या गैस्ट्रो इसोफेगल स्फिंक्टर, ठीक है। बस मेन दो स्फिंक्टर ध्यान रखने हैं, एक ईसोफेगस से एक ड्यूडेनम से कनेक्ट करता है। अब स्टमक को फोर पार्ट में आप डिवाइड कर सकते हो। क्वेश्चन क्या आ सकता है, स्टमक का वो पार्ट बेटा जो पोजीशन समझना इसकी, स्टमक की पोजीशन क्या है, ये डायफ्राम है, ये डायफ्राम है, ये मिडिल पॉइंट है डायफ्राम का, ये डायफ्राम का मिडिल पॉइंट हो गया, यानी इधर हो गया राइट तो इधर हो गया लेफ्ट। तो स्टमक की पोजीशन कहां होगी, स्टमक ध्यान रखना जस्ट बिलो डायफ्राम होता है बेटा और लेफ्ट साइड में होता है, तो पोजीशन मत भूलना इसकी। पोजीशन क्या दे रखी है, एक तो गैस्ट्रोइसोफेगल स्फिंक्टर तो समझ में आएगा, regulate the opening of oesophagus into the stomach. Location पर क्वेश्चन आएगा, location in the upper left, upper left portion of abdominal cavity, हमारी एब्डोमिनल कैविटी के अपर लेफ्ट पोर्शन में स्टमक प्रेजेंट होता है। क्लियर है? इसको फोर पार्ट में आप डिवाइड कर सकते हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आपको पता भी होनी चाहिए इन फोर पार्टों के बारे में। जैसे वो पार्ट जो डायफ्राम से कनेक्टेड होता है या डायफ्राम के साइड होता है, ये तो हो गया बेटा फंडस, उठा हुआ पार्ट। वो पार्ट जो सीधा ईसोफेगस से कनेक्टेड होता है, फूड जिसमें एंटर करता है, ये हो गया कार्डियक, ये तो हो गया फंडस, ये हो गया कार्डियक। समझना, वो पार्ट बेटा जो ड्यूडेनम से जुड़ा हुआ होता है इसको क्या बोलते हैं, पाइलोरिक। और रिमेनिंग वाला जो पार्ट बचा इसको आप बॉडी बोल सकते हो, ठीक है। तो आप स्टमक को फोर पार्ट में डिवाइड कर सकते हो। कार्डियक, तो कार्डियक वो पार्ट होता है जो ईसोफेगस से कनेक्ट होता है, क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि फूड किस पार्ट में एंटर करता है कार्डियक के अंदर, डायफ्राम से कनेक्टेड फंडस, ठीक है। पाइलोरिक जो ठीक है, ड्यूडेनम से जुड़ा हुआ होगा पाइलोरिक, और रिमेनिंग बचा हुआ पार्ट बॉडी। बस चार पार्टों में डिवाइड किया है, दो स्फिंक्टर हैं, पोजीशन ध्यान रखनी है। जे शेप मस्कुलर ऑर्गन होता है जो फूड को फोर टू फाइव आवर्स के लिए स्टोर करता है। मेन पॉइंट जहां से क्वेश्चन बनते हैं। इंटेस्टाइन, और इंटेस्टाइन की बात करते हैं तो इंटेस्टाइन को कितने पार्ट में डिवाइड किया? Three part, duodenum, jejunum, ileum. और आपसे पूछा जाएगा कि मैक्सिमम Digestion कहां होता है? ड्यूडेनम। जरा सी है पर मैक्सिमम Digestion ड्यूडेनम। क्यों? क्योंकि ड्यूडेनम के अंदर देखो भाई पेनक्रियास भी ओपन कर रहा है, ड्यूडेनम में बाइल भी ओपन करता है, यानी बाइल डक्ट भी ओपन करती है, ड्यूडेनम में इंटेस्टाइनल ग्लैंड्स भी होते हैं, तो ड्यूडेनम में ब्रूनर्स ग्लैंड भी होते हैं। यानी ड्यूडेनम वाला पार्ट मैक्सिमम ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं, इसलिए मैक्सिमम Digestion ड्यूडेनम। पर अगर आपसे पूछा जाए कि Digestion कहां तक होता है, एंड ऑफ Digestion, तो वो जेजुनम इलियम तक होता है, यानी Digestion की जो मैकेनिज्म होती है वो आगे भी चलती है, पर मैक्सिमम Digestion आपसे पूछा जाएगा तो आप ड्यूडेनम बोलोगे, ठीक है। पर एंड ऑफ भाई एंड प्रोसेस ऑफ Digestion तो आप बोलोगे जेजुनम और इलियम, यानी आगे तक चलेगी, इलियम तक Digestion की मैकेनिज्म चलती है। स्मॉल इंटेस्टाइन बनी ही Digestion के लिए है, लार्ज इंटेस्टाइन में Digestion नहीं होता, स्मॉल इंटेस्टाइन में Digestion होता है, उसमें भी मैक्सिमम Digestion इन ड्यूडेनम और मैक्सिमम Absorption जेजुनम, ठीक है, स्पेशली जेजुनम और इलियम, यानी आगे जाकर के Absorption मैकेनिज्म स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा। स्मॉल इंटेस्टाइन की लेंथ की अगर बात करते हैं तो अप्रोक्सीमेटली सिक्स मीटर के आसपास इसकी लेंथ होती है, ठीक है। थ्री पार्ट में आप डिवाइड कर सकते हो उसको, ड्यूडेनम, जेजुनम, इलियम, ठीक है। ड्यूडेनम की शेप कैसे होती है? ओल्ड एनसीईआरटी में क्या दे रखी है? यू शेप, पर आप क्या ध्यान रखनी है, शी शेप ड्यूडेनम होती है, जो किसमें ओपन करती है? एक कॉइल वाला पार्ट होता है, जेजुनम में ओपन करती है, और जो किसमें ओपन करती है? हाईली कॉइल्ड पार्ट इलियम में ओपन करती है। ये तीन पार्ट हो गए स्मॉल इंटेस्टाइन की। अब एक मैं बहुत बढ़िया बात बता रहा हूं, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि which of the following characteristic feature, ठीक है, which distinguish duodenum and jejunum, भाई देखने में तो अगर ये तो सी शेप हम स्ट्रेट रखते हैं आपके सामने, तो आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे ड्यूडेनम क्या है, जेजुनम क्या है, इलियम क्या है, किसके बेस पर? तो आप उसकी हिस्टोलॉजी करोगे। अगर आप कट करके देखते हो, क्योंकि ड्यूडेनम में ब्रूनर्स ग्लैंड मिलते हैं, Brunner's gland only present in submucosa of duodenum, clear है बिल्कुल। तो अगर मैं ब्रूनर्स ग्लैंड की बात करता हूं, कुछ खास बातें लिखाई देता हूं, चलो ठीक है। Brunner's gland only present in submucosa, submucosa of duodenum.
यानी जो ब्रूनर्स ग्लैंड होती हैं वो सिर्फ ड्यूडेनम की सब म्यूकोसा में मिलती हैं। अगर आप कट करके देखते हो जहां तक ड्यूडेनम में, जहां तक आपको ब्रूनर्स ग्लैंड मिल रहे हैं वो ड्यूडेनम है, और ब्रूनर्स ग्लैंड मिलना बंद हो गया तो समझ लो जेजुनम स्टार्ट हो गया। एक काम क्लियर हो गया। ऐसे पूछेगा विच ऑफ द फॉलोइंग, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक फीचर, जो भी कुछ पूछ सकता है, which distinguish jejunum to ileum. तो अब ऐसा क्या है जो ओनली इलियम में मिलता है? अब देखो नेक्स्ट पॉइंट, शायद आप जानते भी होंगे, Peyer's patches, Peyer's patches, it is a lymphoid tissue, lymphoid tissue only, again only present in mucosa, ठीक है, सब म्यूकोसा तक ही फैले होते हैं ऑफ इलियम, यानी इलियम की म्यूकोसा सब म्यूकोसा तक भी होते हैं, पर म्यूकोसा में तो होते ही हैं, ठीक है। ये पेयर्स पैचेस देखने को मिलते हैं, it is a lymphoid tissue. ये दो फीचर्स ऐसे हैं जो ड्यूडेनम को जेजुनम से और जेजुनम को इलियम से डिस्टिंग्विश करने में कैपेबल हैं। और स्मॉल इंटेस्टाइन का मेन पर्पस क्या होता है भाई? Maximum digestion and absorption, for digestion and absorption. तो मेन स्मॉल इंटेस्टाइन बनी ही digestion और Absorption के लिए है, ठीक है। और Absorption के लिए यहां पर खास टाइप के ब्रश बॉर्डर्ड कॉल्यूमनार एपिथेलियल होते हैं, ठीक है, the lining of small intestine. तो ये जो brush bordered columnar epithelial tissue होते हैं, इंक्रीज सरफेस एरिया, क्या करते हैं बेटा? इंक्रीज करते हैं सरफेस एरिया फॉर Absorption. यानी आपसे कहा जाए लार्ज इंटेस्टाइन को स्मॉल इंटेस्टाइन से डिस्टिंग्विश करो, तो आप बोलोगे on the basis of brush bordered cuboidal epithelial tissue, brush bordered columnar epithelial tissue, brush bordered appearance only present in small intestine, brush bordered appearance only present in small intestine which increase surface area for absorption of food. तो ये वो फीचर्स हैं, जो बातें हैं जो छुपी हुई होती है, थोड़ा सा मैंने आपको क्लियर की कि एक्चुअल में कहां से क्वेश्चन बनता है। तो लार्ज इंटेस्टाइन की बात करते हैं तो सिंपल है, लार्ज इंटेस्टाइन को अगर हम लेंथ की बात करते हैं लार्ज इंटेस्टाइन की, तो आप जानते हो अप्रोक्सीमेटली 1.5, 1.5 मीटर के आसपास होती है, ठीक है। इसको भी आप भाई डिवाइड कर सकते हो। सबसे पहले सिक्कम, ये Vermiform appendix, caecum, बिल्कुल ब्लाइंड सैक भी बोलते हैं सिक्कम को, क्योंकि नीचे से बंद होता है ऊपर से खुला होता है, इसको ब्लाइंड सैक सिक्कम बोलते हैं। और सिक्कम में ही स्मॉल इंटेस्टाइन आकर के क्या करती है, आकर के ओपन करती है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन का इलियम वाला पार्ट सिक्कम में आके ओपन करता है। सिक्कम के अंदर सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी मिलते हैं बेटा, होते तो कोलोन में भी हैं, रेक्टम में भी हैं, पर एनसीईआरटी ने सिक्कम दे रखा है, ठीक है। Ileum open into large intestine, ठीक है, it consist of caecum, caecum आपके सामने, colon and rectum. Caecum is small blind sac, भाई नीचे से बंद है ऊपर से खुला है, इसलिए क्या बोलते हैं इसको हम, ब्लाइंड सैक, ब्लाइंड सैक, ठीक है। It is also called blind sac which host some symbiotic micro organism, क्योंकि इसके अंदर क्या होते हैं, सम सिम्बायोटिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, ठीक है, जो विटामिन, ध्यान रखना है, vitamin B and vitamin K के फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करते हैं। किसका फॉर्मेशन? अब बोलोगे विटामिन बी एंड के, और फूड के फर्मेंटेशन में भी हेल्प करते हैं। तो vitamin B and vitamin K के फॉर्मेशन में पार्टिसिपेट करते हैं एंड फूड के Absorption में भी पार्टिसिपेट करते हैं, सॉरी फूड के फर्मेंटेशन में भी पार्टिसिपेट करते हैं। A narrow finger like projection, क्या बोलते हैं ट्यूबुलर प्रोजेक्शन को, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, जो एक वेस्टिजियल ऑर्गन है वो आपने रिप्रेजेंट कर ही दिया है। It is a vermiform appendix, it is a vestigial organ of caecum. The caecum open into colon. अब हम बात करते हैं कोलोन की। अगर हम कोलोन की बात करते हैं तो ये इस तरीके हिस्ट्रा होते हैं, ये होस्ट्रा असेंडिंग कोलोन होती है, फिर ट्रांसवर्स कोलोन होती है, बिल्कुल सेम ऐसे ही, और ये ट्रांसफर कोलोन फिर कन्वर्ट होती है डिसेंडिंग कोलोन के अंदर, और डिसेंडिंग कोलोन फाइनली खुलती है रेक्टम के अंदर। यहां पर दो अगेन स्फिंक्टर होते हैं, एक्सटर्नल वॉलेंट्री और इंटरनल इनवॉलेंट्री, ठीक है। तो the caecum open into colon, the colon is divided into four part. अब फोर पार्ट समझ में आ गए होंगे भाई। पहला क्या हमने बोला, असेंडिंग कोलोन, फिर ट्रांसवर्स कोलोन, फिर डिसेंडिंग कोलोन और फाइनली सिग्मॉइड कोलोन। पुरानी एनसीईआरटी में नहीं था, नहीं मैं कर दिया है, ठीक है। और फिर फाइनली क्या जाता है, रेक्टम। ये क्या होगी, कोलोन, ठीक है। Ascending, transverse, descending and sigmoid. The descending part of open into rectum which open through anus. आप जानते हो इसकी ओपनिंग को क्या बोलते हैं हम, एनस बोलते हैं। एकदम क्लियर। तो ये ट्रैक तो समझ में आ गया आपको, कहीं मुझे लगता नहीं कोई डाउट है इस ट्रैक में। अब बताती है इस ट्रैक को अगर कट करके देखोगे तो उसमें लेयर्स देखने को मिलते हैं। तो उन लेयर्स की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे बेटा म्यू ल्यूमेन। ल्यूमेन समझ रहे हो? अगर आपसे कहा इनर टू आउटर या आउटर टू इनर, कैसे भी पूछ सकता है आपको। तो सबसे पहले क्या मिलेगी आपको, म्यूकोसा, ठीक है। तो अगर मैं म्यूकोसा की बात करता हूं, म्यूकोसा इनर, लेयर। इनर लेयर होती है बेटा, इसमें भी थ्री लेयर हो सकते हैं। क्या क्या भाई, इसमें एपिथेलियल टिश्यू भी हो सकते हैं, epithelial tissue, epithelial, epithelial layer है, और इसके बीच में कनेक्टिव टिश्यू होते हैं, लैमिना प्रॉप्रिया बोलते हैं इसको, लैमिना प्रॉप्रिया कनेक्टिव टिश्यू है, लूज कनेक्टिव टिश्यू। और आउटर साइड में होंगे बेटा मस्कुलर लेयर, स्मूथ मसल्स होते हैं, इसको बोलते हैं हम म्यू, मस्कुलरिस म्यूकोसा, मस्कुलरिस म्यूकोसा, म्यूकोसा। यानी ये समझने की कोशिश करोगे बेटा, यहां पर देखो ये जो फोल्ड दिख रहे हैं ना, फोल्ड, ये फोल्ड जो दिख रहे हैं ये तो एपिथेलियल टिश्यू है, जो फोल्ड आपको दिख रहे हैं ये तो एपिथेलियल टिश्यू है, यहां से यहां तक तो एपिथेलियम है, एपिथेलियम। और जो आपको पिंक कलर की लेयर दिख रही होगी यहां पर, ये, ये बेटा मस्कुलर लेयर है, ये मसल्स हैं, स्मूथ मसल्स, ये सारे के सारे स्मूथ मसल्स हैं, इसको मस्कुलरिस म्यूकोसा बोलेंगे, ठीक है, मस्कुलरिस म्यूकोसा। और इन दोनों के बीच में भाई, इन दोनों के बीच में जो भी कुछ होगा वो क्या है बेटा, लूज कनेक्टिव टिश्यू। एकदम क्लियर है बेटा, ये म्यूकोसा वाली लेयर हमारी क्लियर है। अब म्यूकोसा के ठीक पीछे जा रहे हैं, पीछे, ठीक पीछे सब म्यूकोसा। अगर हम सब म्यूकोसा की बात करते हैं तो सब म्यूकोसा तो ओनली किससे मिलकर बनी होती है, loose connective tissue, only loose connective tissue होते हैं, लूज कनेक्टिव टिश्यू। पर अंतर है, इन लूज कनेक्टिव टिश्यू के अंदर ध्यान रखना नर्व प्रेजेंट होते हैं, नर्व प्रेजेंट होते हैं, जबकि म्यूकोसा के लूज कनेक्टिव टिश्यू में नर्व नहीं होते। यहां पर ध्यान रखना है माल्ट मिलेंगे आपको, एम ए एल टी, आप जानते भी हो कि म्यूकोसा एसोसिएटेड लिम्फॉइड टिश्यू बताए भी थे मैंने, पेयर्स पैचेस। यहां पर ब्लड वेसल्स मिलेंगे, यहां पर लिम्फ वेसल्स मिलेंगे, ठीक है, बट यहां पर नर्व नहीं मिलेंगे। यहां पर नर्व भी होते हैं, यहां पर लिम्फॉइड टिश्यू भी होते हैं बेटा, ठीक है, यहां पर ब्लड वेसल्स भी होते हैं और लिम्फ वेसल्स भी होते हैं। यानी अंतर क्या है दोनों के अंदर, क्वेश्चन आया हुआ है और बच्चों, बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसलिए बताता हूं मैं। सब म्यूकोसा में नर्व प्रेजेंट होते हैं, म्यूकोसा में नर्व नहीं होते, बस ये आपको ध्यान रखना है। तो सबसे अंदर की लेयर म्यूकोसा, म्यूकोसा क्यों बोला, क्योंकि इंटरनली लाइंड होती है म्यूकस से, so it is called mucosa. इसके ठीक पीछे सब मतलब पीछे सब म्यूकोसा जो ओनली और ओनली लूज कनेक्टिव टिश्यू से मिलकर बनी होती है, ठीक है, जिसमें नर्व होते हैं, जबकि म्यूकोसा में नर्व नहीं होते। बात बाकी के कनेक्टिव टिश्यू में सब सिमिलरिटी है।
फिर ठीक उसके पीछे और जाओ, ठीक है, मस्क्यूलरिस एक्सटर्ना, यानी ऐसे मसल्स जो बाहर की साइड में होते हैं। अब यहां दो टाइप के मसल्स हैं, ध्यान रखना, समझाता भी हूं। जो इनर है बेटा वो सर्क्यूलर है और आउटर कैसे हैं, लॉन्गिट्यूडनल। ये क्वेश्चन आता है। इनर वाले तो सर्क्यूलर हैं, ये सब, ये सर्किल बना हुआ है ना, सब सर्क्यूलर हैं। आउटर वाले लॉन्गिट्यूडनल हैं। लॉन्गिट्यूडनल देखने में सर्क्यूलर लग रहे हैं, क्यों लग रहे हैं बेटा? अगर मैं लॉन्गिट्यूडनल की बात करता हूं तो देखने में सर्क्यूलर लग रहे हैं, और जो सर्क्यूलर है वो उस तरीके से हैं, इस तरीके से हैं। तो सर्किल में वो सर्क्यूलर हैं, लॉन्गिट्यूडनल सर्क्यूलर इसलिए लग रहे हैं कि जैसे ये, ये मानो लॉन्गिट्यूडनल मसल्स है और आप इसका टीएस कट करके देखोगे तो आगे से तो कैसे दिख रहा है, सर्क्यूलर। इसीलिए ध्यान रखना है जो सर्क्यूलर दिख रहे हैं वो एक्चुअल में, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल है और इनर वाले सर्क्यूलर। तो ये क्वेश्चन आता है सर्क्यूलर लॉन्गिट्यूडनल के ऊपर, तो ध्यान रखना है ये है मस्क्यूलरिस एक्सटर्ना, दो लेयर होते हैं इसके अंदर। और फिर आती है फाइनली बात serosa, outer layer, outer layer. अगर मैं इस आउटर लेयर की बात करता हूं, सिरोसा की बात करता हूं, तो ध्यान रखना है आपको इसमें भी दो लेयर होते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी ने इस तरीके से लिख रखा है कि सिरोसा का फॉर्मेशन तो सिंपल स्क्वेमस एपिथेलियल टिश्यू से होता है, इसको मीजोथीलियम बोलते हैं, यानी इनर तो होगी मीजोथीलियम, मीजो मीजोथीलियम। पर इसके चारों तरफ कौन होंगे बेटा अटैच? आप बोलोगे इसके अराउंड बेटा होंगे areolar connective tissue, areolar connective tissue की एक लेयर और होगी एरियोलर, क्योंकि वो हर एक ऑर्गन के चारों तरफ एरियोलर होते हैं, टिश्यू में बताया भी था हमने, इसलिए इनको पैकिंग टिश्यू बोलते हैं। तो आउटर क्या होगा यहां पर, एरियोलर, एरियोलर। तो बाहर एरियोलर होंगे, नीचे मीजोथीलियम होगी, क्योंकि मीजोथीलियम से मिलकर के सिरोसा का फॉर्मेशन होता है। तो बस इनर टू आउटर पूछेगा तो आप बोलोगे पहले म्यूकोसा, फिर सब म्यूकोसा, फिर muscularis externa, then serosa. Muscularis externa में भी पूछेगा पहले सर्क्यूलर या लॉन्गिट्यूडनल, इनर टू आउटर में पहले सर्क्यूलर फिर लॉन्गिट्यूडनल, आउटर टू इनर में पहले लॉन्गिट्यूडनल फिर सर्क्यूलर। बस ये सीक्वेंस मत भूलना। तो चारों लेयर क्लियर हो गए होंगे, मुझे लगता है कोई डाउट नहीं है। अब जैसे स्टमक के केस में थोड़ा चेंज होता है, ठीक है, स्टमक के केस में इस मस्कुलरिस एक्सटर्ना में टू की जगह थ्री मसल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, क्योंकि यहां पर क्या होते हैं, आप बोलोगे कॉन्ट्रैक्शन ज्यादा होते हैं, तो नेचर ने यहां पर लॉन्गिट्यूडनल सर्कुलर के साथ साथ एक मसल्स और प्रोवाइड कराए, ऑब्लिक मसल्स। तो ये समझना है आपको। तो इन केस ऑफ स्टमक, ठीक है, in case of in case of stomach बेटा muscular layer of stomach, in case of stomach extra third muscular layer, extra third muscular layer present below circular muscles. यानी अगर स्टमक का स्ट्रक्चर देखोगे तो यहां पर सबसे पहले बाहर कैसे दिखाएंगे आपको? भाई बाहर तो आपको भी लॉन्गिट्यूडनल मसल्स दिखाएंगे, वही लॉन्गिट्यूडनल वाले। फिर क्या दिखाएंगे आपको? सर्क्यूलर मसल्स दिखाएंगे आपको, सर्क्यूलर मसल्स, सर्क्यूलर मसल्स। ये दो तो सभी जगह होते हैं, पर स्टमक में एक एडिशनल मसल्स और हैं, वो कौन से हैं? ऑब्लिक। ऑब्लिक का मतलब तिरछे, ऑब्लिक। तो इनकेस ऑफ स्टमक यहां पर एक नहीं तीन तीन लेयर हैं बेटा, इनको ध्यान रखना है आपको इन तीनों लेयर को, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे आउटर टू इनर, ठीक है, तो आउटर इनर, तो in case of stomach muscularis externa की बात कर रहा हूं, किसकी बात कर रहा हूं? मस्कुलरिस एक्सटर्ना। मस्कुलरिस एक्सटर्ना में ऊपर वाले तो हो गए लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल, फिर मिडिल वाले क्या हो गए? सर्क्यूलर, सर्क्यूलर, और सबसे इनर वाले एक एडिशनल लेयर क्या आ गई यहां पर? ऑब्लिक। ऑब्लिक मतलब तिरछे। तो एक्चुअल में इन केस ऑफ स्टमक वो आउटर टू इनर पूछेगा, in case of stomach outer to inner पूछेगा तो आप क्या बताओगे? सीरोसा, फिर लॉन्गिट्यूडनल मसल्स, फिर सर्क्यूलर मसल्स, फिर ऑब्लिक मसल्स, फिर सब mucosa, then mucosa. Inner to outer पूछेगा तो आप समझ गए, इसको उल्टा कर दोगे। पर स्टमक के अलावा वो इंटेस्टाइन से अगर पूछता है तो आप क्या बोलोगे? ऑब्लिक को हटा दोगे, बस इतना अंतर करना है आपको। तो ऑब्लिक एक एडिशनल मसल्स होते हैं इन केस ऑफ स्टमक, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, इस पर क्वेश्चन आता है। अब एक पार्ट हमारा फिनिश हो गया कि डाइजेस्टिव ट्रैक की हम बात कर रहे थे, वो एकदम क्लियर है। अब हम बात करते हैं डाइजेस्टिव ग्लैंड्स, ठीक है। तो ग्लैंड में सबसे पहले बात आती है, देखो तीन ही ग्लैंड दे रखे हैं एनसीईआरटी ने, हम तीन को ही एक्सप्लेन करेंगे, पर एक हम एडिशनल पढ़ाएंगे क्योंकि उससे हर साल क्वेश्चन आ रहा है, आप उठा के देख लेना नीट का, ठीक है। लिवर, पैनक्रियाज और सलाइवरी ग्लैंड। तो पहले मैं सलाइवरी ग्लैंड की बात करता हूं। ह्यूमन, ठीक है, होने दो। अब हम बात करते हैं पोजीशन। तो यहां पर तो आप जानते हो ये ठीक इसके नीचे यहां पर लार्जेस्ट सलाइवरी ग्लैंड, ठीक है, अपर और lower jaw, specially lower jaw के जंक्शन पर सब मैंडिबुलर, और ठीक टंग के नीचे यहां पर सब लिंगुअल, तीन सलाइवरी ग्लैंड हो गए। तीनों की डक्ट की अगर हम बात करते हैं, ये ओपन करते हैं ये ओपन करते हैं अपर जॉ, ये ओपन करते हैं लोअर जॉ में, ये टंग के नीचे, ठीक है, टंग के नीचे, बिलो टंग। तो तीनों ग्लैंड आपके समझ में आ रहे होंगे बेटा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहां पर parotid gland, one pair, largest होते हैं, ये ध्यान रखना है। ओपन क्या करते हैं? ओपन बिलो, प्रेजेंट बिलो, मतलब पोजीशन प्रेजेंट चीक या ईयर भी बोल सकते हो। और ठीक है, इनकी डक्ट को क्या बोलते हैं? इनकी डक्ट को बोलते हैं स्टेंशन। इसको अलग ही लिख देते हैं। सलाइवा कितना रिलीज करते हैं? रिलीज, भाई लार्जेस्ट हैं पर मैक्सिमम सलाइवा रिलीज नहीं करते। अप्रोक्सीमेटली आप बोल सकते हो यहां पर, ठीक है, 20 टू 25% सलाइवा ये रिलीज करते हैं, ठीक है, 20 टू 25% सलाइवा। बस तीन पॉइंट ध्यान रखने हैं। अगर हम इसकी बात करते हैं, क्या बोलते हैं उसको भाई? सब मैंडिब्यूलर, मैंडिबल के नीचे, सब मैंडिब्यूलर। ओपन कहां प्रेजेंट है? प्रेजेंट बिलो लोअर जॉ या मैंडिबल, ठीक है। दूसरा, कितना सलाइवा रिलीज करते हैं? रिलीज मैक्सिमम, मतलब आप बोल सकते हो approximately 70% of total saliva, 70% of total saliva, ठीक है। अब तीसरी यहां पर बात आएगी बेटा, इसकी बात आएगी, क्या बोलेंगे? सब माने नीचे, लिंगुअल, लिंगुआ माने टंग, सब लिंगुअल, लिंगुआ के नीचे, टंग के नीचे स्मॉलेस्ट होते हैं, पहली बात। दूसरा ध्यान रखना है, कितना सलाइवा रिलीज करते हैं? रिलीज अप्रोक्सीमेटली 5% यानी मिनिमम सलाइवा। तीनों की डक्ट इंपॉर्टेंट है, याद रख पाओ तो बहुत अच्छी बात है। स्टेंशन, वॉटन्स और सबलिंगुअल की रेवेनस। ये तीनों डक्ट हो गए बेटा, तीनों डक्ट याद हो जाना बहुत अच्छी बात है। बस ये तीनों सलाइवरी ग्लैंड है बेटा, मेन पॉइंट मैंने लिखी दी है और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसका कंपोजिशन है। और इन कंपोजिशन की बात करते हैं, 1 point litre per day saliva release होता है, पीएच स्लाइटली एसिडिक होती है 6.8 के आसपास, ठीक है। मैक्सिमम वाटर होता है, 0.5 में सब कुछ आ गया। आइंस में सोडियम आयन तो सब होते ही हैं, पोटेशियम होते ही हैं, पर यहां खास बात किसकी है, क्लोराइड आयन, क्योंकि chloride ion act as, act as cofactor. किसके लिए कोफैक्टर काम कर रहे हैं? For salivary amylase. अगर सलाइवरी एमाइलेज को अपना काम करना है तो उसको कोफैक्टर चाहिए। अगर आपसे कहा जाए कि सलाइवा में क्लोराइड आयन एब्सेंट है तो किसके digestion पर इफेक्ट पड़ेगा? क्लोराइड आयन नहीं है तो सलाइवरी एमाइलेज वर्क नहीं करेगा, मींस स्टार्च का digestion नहीं होगा। एकदम दिमाग में रखना है आपको। बाइकार्बोनेट आयन पीएच को मेंटेन करते हैं, फॉस्फेट अगेन इसी के अंदर पार्टिसिपेट करते हैं। क्लियर है? एंटीबैक्टीरियल सबस्टेंस में आप जानते हो लाइसोजाइम होता है, आप जानते हो थायोसाइनाइड होता है, और आईजीए एंटीबॉडी, ये सिक्रेटरी एंटीबॉडी, ठीक है, जो बॉडी सिक्रेशन में देखने को मिलते हैं, ये भी इसके अंदर देखने को मिलते हैं। तो तीनों के तीनों एंटीबैक्टीरियल सबस्टेंस हैं। नंबर वन, ठीक है, लाइसोजाइम, ये भी बॉडी सिक्रेशन में होता है, यहां पर भी होता है, एंटीबैक्टीरियल होता है। इम्यूनोग्लोबुलिन आईजीए एंटीबैक्टीरियल है, और thiocyanate also present in saliva. इसके अलावा स्मॉल अमाउंट में एक्सक्रीटरी सबस्टेंस लाइक यूरिया वगैरह भी इसके अंदर होते हैं, जो मैंने लिख दिया है। एंजाइम आपको पता ही है, salivary amylase, it is also called ptyalin, present in saliva, जो स्टार्च की digestion में पार्टिसिपेट करेगा, ठीक है। Lingual lipase also present in saliva, but functional, क्योंकि फंक्शनल तभी होता है जब लाइप, जब क्या होगा, बाइल प्रेजेंट होगा, तो माउथ में तो बाइल होता ही नहीं है, क्योंकि वही लाइपेज एक्टिवेट होगा जो ड्यूडेनम में निकलेगा, यानी पैनक्रियाटिक और इंटेस्टाइनल लाइपेज। तो ये मेन पॉइंट है जहां से क्वेश्चन आता है। क्लोराइड आयन बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, एम्स में ये रिपीट हुआ है तो आने की प्रोबेबिलिटी रहती है। Next, gastric gland. Gastric gland की अगर हम बात करते हैं तो यहां से क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी होती है गैस्ट्रिक ग्लैंड से। अब समझना गैस्ट्रिक ग्लैंड होती क्या है भाई, म्यूकोसा में मिलने वाले ये फोल्ड्स हैं, इन्हीं को तो गैस्ट्रिक ग्लैंड बोलते हैं। जैसे हम दिखा देते हैं आपको, मतलब बताई दें थोड़ा सा। मानो ये स्टमक है, ये स्टमक है, ऐसे ऐसे स्टमक की म्यूकोसा में ऐसे फोल्ड होते हैं, ये विलाई नहीं होते क्योंकि स्टमक में विलाई नहीं मिलते, ये प्रोमिनेंट फोल्ड्स मिलते हैं, इनको हम गैस्ट्रिक रूगे बोलते हैं, गैस्ट्रिक रूगे, ठीक है। ये क्या है, गैस्ट्रिक रूगे, या रूगे का मतलब फोल्ड है, तो यही गैस्ट्रिक रूगे ही गैस्ट्रिक ग्लैंड बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो एक फोल्ड को अगर बाहर निकालो, दिखा देते हैं आपको निकाल करके, एक फोल्ड को अगर बाहर निकाल के आप देखो, एक फोल्ड बाहर निकाल लेते हैं, ठीक है, बस इस तरीके के फोल्ड बने हुए हैं, इन्हीं को हम क्या बोल देंगे, gastric glands. It is a gastric gland, ठीक है। अब ये गैस्ट्रिक ग्लैंड जो म्यूकोसा में, भाई गैस्ट्रिक ग्लैंड क्या है, म्यूकोसा में मिलने वाले प्रोमिनेंट फोल्ड्स, ठीक है। इन गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के अंदर होता क्या क्या, इनकी नेक पर कुछ सेल लगे हुए हैं जो म्यूकस को रिलीज करते हैं, नेक पर मिलते हैं, so it is called mucus neck cell. इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो इनके पराइटल साइड में कुछ सेल देखने को मिलते हैं, पराइटल साइड में, so it is called parietal cell, क्योंकि इनके लेटरल साइड में देखने को मिल रहे हैं पराइटल सेल्स, आप समझना। इसके अलावा, ठीक है, इसके अलावा अगर देखा जाए तो पूरे फोल्ड पर, जगह जगह पर पूरे फोल्ड पर जो मैक्सिमम सेल देखने को मिलते हैं ये चीफ सेल है, क्योंकि मैक्सिमम अमाउंट में होता है, so it is called chief cell. It is also called zymogen cell, क्योंकि ये protein digestive, inactive protein digestive enzyme को रिलीज करते हैं, उनको जाइमोजन कहते हैं, so it is called zymogen cell. Mainly three type के सेल एनसीईआरटी ने दे रखे हैं, तो हम तीनों को एक्सप्लेन कर देते हैं। तो जो नेक पर मिल रहे हैं बेटा, इनको तो बोलते हैं mucus neck cell, mucus neck cells. भाई क्या रिलीज करते हैं, ये रिलीज करते हैं बेटा 1 to 3 mm thick layer of mucus. Mucus की 1 to 3 mm thick layer release करते हैं, जो किससे प्रोटेक्ट करती है, प्रोटेक्ट फ्रॉम, आप बोलोगे ये प्रोटेक्ट करती है एक तो HCl से, HCl और protein digestive enzyme, proteolytic enzyme. तो बस इस लेयर का होना बहुत जरूरी है। इसके अलावा बेटा यहां आपको ये पिंक कलर के दिखा रखे हैं, ये क्या है, parietal cell, parietal, parietal cells. It is also called, ठीक है, ऑक्सेंटिक सेल, ऑक्सेंटिक सेल्स। तो ये लेटरल साइड पर होते हैं, पराइटल साइड पर होते हैं, so it is called parietal. Neck पर होते हैं, so it is called mucus neck cell. समझ पा रहे होगे। ये क्या रिलीज करते हैं, ये रिलीज करते हैं रिलीज, ठीक है, एक तो HCl को भी रिलीज करते हैं ये, ठीक है, और साथ में Castle intrinsic factor, Castle's इंट्रिंसिक फैक्टर, इसको बोलते हैं सी आई एफ, इसको भी रिलीज करते हैं, ठीक है। इनकी फंक्शन क्या है मैं समझाता हूं अभी, ठीक है। कैस्टिल का मेन रोल होता है Absorption ऑफ, ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व। इसके अलावा जो आपको दिख रहे हैं येलो कलर के, ये क्या है? ये है बेटा चीफ सेल, या इनको हम जाइमोजन सेल भी बोलते हैं, जाइमोजन सेल्स। भाई चीफ का मतलब मैक्सिमम इन नंबर, नंबर में सबसे ज्यादा होते हैं, so it is called chief cell. Zymogen, क्योंकि जाइमोजन का मतलब होता है inactive protein digestive enzyme. Zymogen का मतलब क्या होता है? Inactive, inactive protein digestive enzyme, यानी इनएक्टिव प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम को रिलीज कर रहे हैं, क्योंकि इनएक्टिव प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम को जाइमोजन बोलते हैं, क्योंकि आप जानते हो एक्टिव प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम कभी रिलीज ही नहीं हो सकते, क्योंकि अगर एक्टिव फॉर्म में रिलीज होंगे तो उस ग्लैंड को ही डाइजेस्ट कर देंगे। आप समझ रहे हो ना, क्योंकि प्रोटीन से मिलकर तो पूरी बॉडी बनी है। तो protein digestive enzyme always inactive form में निकलते हैं, उनको जाइमोजन बोलते हैं। जाइमोजन जब एचसीएल के संपर्क में आते हैं तब वो एक्टिव होते हैं, पर यहां म्यूकस की जो लेयर होती है वो हमें इन जाइमोजन और एचसीएल के इफेक्ट से प्रोटेक्ट करती है, इसीलिए हमारी बॉडी पर इसका कोई इफेक्ट नहीं होता। क्लियर है बिल्कुल। तो जाइमोजन क्या होते हैं? इनएक्टिव प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम, इनको रिलीज करने वाले सेल को चीफ सेल, चीफ सेल क्योंकि मैक्सिमम इन नंबर। एकदम क्लियर होगा इस गैस्ट्रिक ग्लैंड के बारे में। अब यहां हमें समझना है एचसीएल और कैस्टिल इंट्रिंसिक फैक्टर का रोल, इस पर क्वेश्चन आता है। Role of HCL, HCL क्या काम करता है, इस पर क्वेश्चन आएगा। तो अगर हम रोल की बात करते हैं, फर्स्ट काम क्या करेगा भाई HCL? Maintain acidic pH of stomach. भाई स्टमक की एसिडिक पीएच को यही तो मेंटेन करके रख रहा है बेटा एचसीएल। दूसरा क्या काम करता है, बहुत important, kill most of the pathogen. भाई मोस्ट ऑफ द पैथोजन को किल करने में भी इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं और क्या करता है, ठीक है, एचसीएल। ये एचसीएल बेटा इनएक्टिव प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम, क्योंकि स्टमक में इनएक्टिव फॉर्म में निकलेंगे, जाइमोजन की फॉर्म में निकलेंगे, उसको एक्टिवेट भी करेगा। Activation of zymogen, activation Of zymogen, zymogen को भी एक्टिवेट करेगा। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन और है, ये कन्वर्ट करता है HCl किसको? ये कन्वर्ट करता है, आप जो खाते हो उसमें जो आयरन होता है बेटा वो फेरिक होता है, Fe3 positive. तो ये जो कन्वर्ट करता है Fe3 positive को Fe2 positive के अंदर, और Fe2 positive की अगर बात करते हैं इसको बोलते हैं फेरस, फेरिक, रिक मतलब ज्यादा, 3 पॉजिटिव है तो फेरिक, फेरस कम, 2 पॉजिटिव है तो फेरस, समझ गए होगे। तो HCl का ही वर्क होता है Fe3 को Fe2 में कन्वर्ट करना, और Fe2 क्या रोल प्ले करता है आपके अंदर? Formation of haemoglobin, formation of HB, haemoglobin, haemoglobin formation में ये पार्टिसिपेट करेगा। मींस अगर HCl नहीं है तो Fe3 Fe2 में कन्वर्ट नहीं होगा, मींस आपका हीमोग्लोबिन नहीं बनेगा, और हीमोग्लोबिन नहीं बनेगा तो हीमोग्लोबिन कहां होता है? आरबीसी के अंदर। तो आरबीसी पिचक जाएंगे, साइज स्मॉल हो जाएगा, और स्मॉल साइज के आरबीसी को हमारे बॉडी के मैक्रोफेज आइडेंटिफाई नहीं कर पाते, उनको मार दिया जाएगा, क्योंकि स्मॉल साइज के आरबीसी क्या कर रहे हैं बॉडी में, उनको आइडेंटिफाई नहीं करेंगे, खत्म कर देंगे, और इस वजह से धीरे धीरे आरबीसी काउंट कम हो जाएगा और एनीमिया हो जाएगा। इसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको? आयरन डेफिशिएंट एनीमिया, क्योंकि आयरन की कमी से हुआ। और मेन कॉज क्या था इनके किल होने का? Small size, so it is called microcytic anaemia. तो नोटेबल पॉइंट करके लिख देता हूं मैं, नोट, एब्सेंस ऑफ HCl, अगर HCl की एब्सेंस होगी तो उसको बोलते हैं क्या? एक्लोरहाइड्रिया। ए मतलब एब्सेंट, क्लोरहाइड्रिया मतलब HCl। इस केस में क्या होगा? इसके केस में होता है iron Fe2 positive deficiency anaemia. Anaemia का मतलब होता है आरबीसी संख्या कम हो जाना, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया, क्योंकि HCl नहीं होगा तो इसकी कमी से एनीमिया हो जाएगा। और एनीमिया क्यों हो रहा है? क्योंकि हीमोग्लोबिन नहीं है आरबीसी के अंदर, विदाउट हीमोग्लोबिन आरबीसी बन रहे हैं, तो ऐसे छोटे छोटे आरबीसी को मार दिया जाएगा। कॉज क्या है? It is also called microcytic anaemia, microcytic anaemia. तो ये समझ में आया होगा HCl का रोल क्या है। ये नीट में क्वेश्चन हर साल आ रहा है, इसलिए मुझे समझाना पड़ रहा है। ऐसे हम role of Castle intrinsic factor देखते हैं। Role of Castle intrinsic factor, ये क्या करता है कैस्टल इंट्रिंसिक फैक्टर? समझना, Absorption of vitamin B twelve. आप कुछ भी कर लो, अगर कितना भी विटामिन बी ट्वेल्व खा लो, अगर ये कैस्टल इंट्रिंसिक फैक्टर नहीं निकलेगा, इंट्रिंसिक क्योंकि अंदर से निकलता है, ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व को आप एक्सट्रिंसिक फैक्टर बोल सकते हो क्योंकि वो बाहर से लेते हो, ठीक है, और कैस्टल इंट्रिंसिक फैक्टर अंदर से निकल रहा है, तो अगर ये नहीं निकलेगा विटामिन बी ट्वेल्व का Absorption नहीं होगा, और विटामिन बी ट्वेल्व का Absorption नहीं होगा तो क्या होगा? अब देखो role of vitamin B twelve क्या है वो पता होना चाहिए। Role of vitamin B twelve, vitamin B twelve का रोल क्या है? तो it is responsible for maturation of RBC, ठीक है। जैसे ये बड़े साइज की आरबीसी है, इमेच्योर आरबीसी, साइज क्या है इसका? लार्ज। पर विटामिन बी ट्वेल्व क्या काम करता है? ये विटामिन बी ट्वेल्व आरबीसी का मैच्योरेशन कराता है, विटामिन बी ट्वेल्व मैच्योरेशन कराएगा। जब आरबीसी का मैच्योरेशन होगा साइज स्मॉल हो जाएगा, शेप चेंज हो जाएगी, ठीक है, मैच्योर आरबीसी। साइज क्या हो गया बेटा यहां पर? स्मॉल। यानी अगर विटामिन बी ट्वेल्व नहीं होगा तो क्या आरबीसी मैच्योर हो पाएगी? नहीं हो पाएगी, मैच्योरेशन नहीं होगा, ठीक है। और मैच्योरेशन नहीं होगा तो हमारे भाई बॉडी में लार्ज साइज के आरबीसी प्रेजेंट होंगे, क्योंकि मैच्योरेशन के बाद ही साइज स्मॉल हो रहा है, ठीक है। यानी अगर इसकी एब्सेंस होगी तो ये मैकेनिज्म नहीं होगी, मैकेनिज्म नहीं होगी तो ब्लड में क्या होंगे? इस टाइप के आरबीसी प्रेजेंट होंगे, ठीक है। During absence of vitamin B twelve large size of RBC present in blood. तो ब्लड में लार्ज साइज के आरबीसी देखने को मिलेंगे। और क्या लार्ज साइज के आरबीसी को मैक्रोफेज छोड़ देंगे बेटा? नहीं छोड़ेंगे, फिर उनको मारना स्टार्ट करेंगे क्योंकि साइज नॉर्मल से बड़ा है। तो अगेन एनीमिया होगा, और अब कैसा एनीमिया होगा? मैक्रोसिटिक एनीमिया, मैक्रोसिटिक एनीमिया, और इसको एक नाम से और जानते हैं, पर्नीसियस एनीमिया।
ठीक है, तो अब समझ में आ गया होगा कि अगर HCl की डेफिशिएंसी हो जाएगी तो आयरन डेफिशिएंट या माइक्रोसिटिक एनीमिया होगा, या विटामिन बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी हो जाएगी या कैस्टल इंट्रिंसिक फैक्टर की डेफिशिएंसी हो जाएगी तो मैक्रोसिटिक या पर्नीसियस एनीमिया हो जाएगा। क्लियर कट हो गया होगा, बहुत क्वेश्चन आता है तो समझ में आ गया होगा। अब बात आती है लिवर। भाई लिवर की बात आती है तो लिवर को मैं एक साथ ही खत्म कर देता हूं डायग्राम के अंदर ही। लिवर और पैनक्रियाज साथ लेके चल रहे हैं। लिवर की हम बात करते हैं बेटा, लिवर में कितने लोब होते हैं? बायलोब्ड ग्लैंड है, दो लोब होते हैं, एक राइट लोब और एक लेफ्ट लोब। ठीक है, लिवर में दोनों लोब से दो डक्ट निकलते हैं, एक यहां से और एक यहां से। ये डक्ट, अच्छा इन्होंने इस तरीके से दिखा दिया, ठीक है। ये डक्ट ये आया बेटा, एक डक्ट यहां से यहां आएगा, ठीक है, आप समझना। तो लिवर के दोनों लोब से डक्ट निकलते हैं, ठीक है। और लिवर की जो कवरिंग होती है, अगर कवरिंग ऑफ लिवर की बात करते हैं तो उसको ग्लीसन्स कैप्सूल बोलते हैं। It is also covering of unit of liver, hepatic lobules, fibrous layer होती है, ठीक है। तो लिवर की हम बात करते हैं, बाय लोब्ड होते हैं, राइट और लेफ्ट लोब होता है बेटा। यहां से लेफ्ट एंड राइट, ठीक है, हेपेटिक डक्ट निकलती है, डक्ट फ्रॉम लिवर, तो उसको हम left and right hepatic duct बोल सकते हैं, left and right hepatic duct, समझ पा रहे होगे। ये left and right hepatic duct आगे जाकर के कॉमन हेपेटिक डक्ट बनाती है। कैसी बनाती है? Common hepatic duct, common hepatic duct मिल गई कॉमन हेपेटिक डक्ट। अब ये common hepatic duct, duct from gall bladder, gall bladder की डक्ट को हम क्या बोलते हैं? गॉल ब्लैडर की डक्ट को हम बोलते हैं बेटा सिस्टिक डक्ट। यानी सिस्टिक डक्ट के साथ मिलकर क्वेश्चन आएगा, सिस्टिक डक्ट और कॉमन हेपेटिक डक्ट आपस में मिलकर कौन सी डक्ट बनाते हैं? ये बनाते हैं कॉमन बाइल डक्ट। तो कॉमन बाइल डक्ट का फॉर्मेशन किस किस के मिलने से होता है? कॉमन बाइल डक्ट का फॉर्मेशन बेटा cystic duct of gall bladder और कॉमन हेपेटिक डक्ट के मिलने से होता है, ठीक है। और फिर आगे जाकर के ये कॉमन हेपेट बाइल डक्ट, कोई बाइल डक्ट क्यों बोला? कोई बाइल एक्चुअल में यहां से लिक्विड फॉर्म में आता है, यहां बाइल की कंसंट्रेट कहां होता है? गॉल ब्लैडर में। तो यहां सही मायने में बाइल कंसंट्रेटेड होता है, यानी बाइल निकलेगा तो यहां से निकलेगा।
आप समझ पा रहे होगे। So it is called bile duct, ठीक है। अब ये बाइल डक्ट आगे जाकर के पेनक्रियास की डक्ट के साथ मिलकर के एक कॉमन डक्ट बनाती है, इसको क्या बोलते हैं? हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट। तो क्वेश्चन आएगा हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट का फॉर्मेशन, आप बोलोगे बाइल डक्ट और हिप पैनक्रियाटिक डक्ट के मिलने से होता है। कॉमन बाइल डक्ट का फॉर्मेशन सिस्टिक डक्ट और कॉमन हेपेटिक डक्ट के मिलने से होता है। आप समझ गए होगे ना, यानी सिस्टिक डक्ट और कॉमन हेपेटिक डक्ट क्या बनाती है? बाइल डक्ट। बाइल डक्ट और पैनक्रियाटिक डक्ट क्या बनाती है? हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट, जो कहां ओपन करती है? ड्यूडेनम में ओपन करती है। और यहां जब ओपन करती है तो यहां पर एक स्फिंक्टर होता है, एक स्फिंक्टर यहां होता है और एक स्फिंक्टर यहां होता है। जो ऊपर स्फिंक्टर है बेटा, इसको तो हम बोलते हैं, यहां लिख देते हैं इसको, इस स्फिंक्टर को बोलते हैं हम sphincter of Boyden, sphincter of Boyden. और स्फिंक्टर ऑफ बॉयडिन क्वेश्चन आएगा, sphincter of Boyden control only secretion of bile, क्योंकि बाइल के सीक्रेशन को कंट्रोल करेगा, ओनली सीक्रेशन ऑफ बाइल, ये सिर्फ बाइल को कंट्रोल करता है, ओनली बाइल। ऐसी क्वेश्चन आएगा कि स्फिंक्टर ऑफ, अब यहां भी एक स्फिंक्टर दिख रहा है, इसको क्या बोलते हैं? स्फिंक्टर ऑफ, यहां लिख देते हैं इसको स्फिंक्टर ऑफ ओडाई। ये किसको कंट्रोल करता है? Control secretion of bile plus pancreatic juice. ये क्वेश्चन आता है कि बाइल और पैनक्रियाटिक जूस, जूस दोनों के सीक्रेशन को कंट्रोल कौन सा स्फिंक्टर करेगा? स्फिंक्टर ऑफ ओडी। कोई देखो यहां से पैनक्रे बाइल भी आ रहा है, यहां से पैनक्रियाटिक जूस भी आ रहा है, दोनों के सीक्रेशन कंट्रोल ये वाला स्फिंक्टर करेगा, ये ओनली बाइल के जूस को कंट्रोल करेगा। डक्टस सिस्टम समझ में आ गया आपको, ठीक है, एकदम क्लियर है। स्फिंक्टर समझ में आ गए आपको। यहां पर जो ड्यूडेनम है वो शी शेप आपको दिख रही है, ये दो उसके लिम्ब हैं, लिम्ब के बीच में पैनक्रियाज प्रेजेंट है, और पैनक्रियाज एक हेटेरोक्राइन ग्लैंड होती है, एक्सोक्राइन भी होती है और एंडोक्राइन भी होती है। तो यहां तक तो क्लियर होगा, मुझे लगता है कोई डाउट नहीं होगा। तो इन्होंने पैरा में यही दे रखा है कि लिवर, इसको हिपार बोलते हैं, हिपार, हिप्पो, हिपे मतलब लिवर, ठीक है। तो अगर लिवर की बात करते हैं तो लिवर का वेट कितना होता है? 1.2 से लेकर के 1.5 किलोग्राम होता है। इट्स सिचुएटेड, मैंने बताया था भाई लेफ्ट हैंड पर तो हमारे क्या है? स्टमक, तो अपर राइट हैंड पर क्या होगा? लिवर। तभी तो हमारा right lung comparative left lung थोड़ा ऊपर होता है, आप समझ रहे हो क्यों? क्योंकि लिवर प्रेजेंट होता है। तो पोजीशन क्या है बेटा एब्डोमिनल कैविटी के अंदर? It's situated in abdominal cavity just below the diaphragm and has two lobe. Diaphragm के ठीक नीचे होता है, कहां पर होता है? Right side. दो लोब होते हैं। The hepatic lobe are the structural and functional unit. अब समझना, hepatic lobules, it is a unit, structure and functional unit of liver.
आप इसको समझा देते हैं। देखो अगर हम लिवर को कहीं से भी कट करते हैं तो लिवर के अंदर आपको इस तरीके से स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, ऐसा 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 और ऐसा, बेंजीन रिंग लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा पूरे लिवर में। यही रिंग दिखेंगे आपको पूरे लिवर के अंदर। तो ऐसे स्ट्रक्चर आपको लिवर में देखने को मिलेंगे। इनको बोलते हैं hepatic lobule, unit of liver, unit, functional and structural unit of liver. इनकी कवरिंग को भी ग्लीसन्स कैप्सूल बोलते हैं बेटा। इस यूनिट की अगर बात करते हैं तो इस यूनिट के हर ट्रायंगल पर तीन डक्ट होते हैं, जिसको पोर्टल ट्राइड बोलते हैं, आप जानते होंगे। पोर्टल ट्राइड में एक एक नहीं तीन डक्ट होते हैं। नंबर वन इसके अंदर क्या होगा? हेपेटिक आर्टरी, समझाता हूं कि तीन क्यों होंगे। और क्या होगा? बाइल डक्ट, और क्या होगा इसके अंदर? इसके अलावा अगर हम इसके अंदर बात करते हैं पोर्टल ट्राइड के अंदर, ठीक है, हेपेटिक पोर्टल वेन भी होगी, जबकि सेंटर में सिर्फ एक डक्ट होती है, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं हेपेटिक वेन, हेपेटिक वेन। इसकी जो कवरिंग होगी फाइब्रस लेयर से मिलकर बनी होगी कवरिंग। इस फाइब्रस लेयर को हम क्या बोलते हैं? Glisson's capsule. Glisson's capsule also covering of hepatic lobule. अब यहां क्या होता है बेटा, इसके अंदर स्ट्रक्चर देखोगे तो इनके अंदर एक दो थ्री, तीनों डक्ट होते हैं, समझा दिया मैंने अभी, थ्री डक्ट होते हैं हर एक पोर्टल ट्राइड में। अब इनको आपस में कनेक्ट करने के लिए यहां पर भी सेल्स अरेंज होते हैं, इनको बोलते हैं हेपेटोसाइट, हेपेटोसाइट जो इनको जोड़ते हैं। और हेपेटोसाइट एक साइनस बनाते हैं, कैनाल बनाते हैं, ठीक है, इसको हेपेटिक कॉर्ड बोलते हैं। तो ये तो है हेपेटोसाइट, हेपेटोसाइट्स, और सेंटर में जो कैविटी दिख रही है क्या बोलेंगे इसको? हेपेटिक कॉर्ड, हेपेटिक कॉर्ड। ये आया हुआ क्वेश्चन है कि which of the following cells of liver responsible for formation of hepatic cord? Hepatocyte. Hepatocyte जो अरेंज होते हैं हेपेटिक वेन को, आप कह सकते हो पोर्टल सिस्टम से जोड़ने का काम, पोर्टल ट्राइड से जोड़ने का काम करते हैं, तो इसको सेल्स को बोलते हैं हेपेटिक हेपेटोसाइट्स। यहां से ब्लड का फ्लो होता है, कंटिन्यू ब्लड यहीं से फ्लो होता है इसके अंदर। तो बस ध्यान रखना है कि अंदर जो हेपेटिक कॉर्ड बन रही है वो हेपेटोसाइट की वजह से बन रही है। सेंटर में हेपेटिक वेन होती है, जबकि हर पोर्टल ट्राइड के अंदर हेपेटिक आर्टरी होगी, बाइल डक्ट होगी और हेपेटिक पोर्टल वेन होगी। ये तीन क्यों होते हैं समझाता हूं ये वाली बात भी। मान लो ये ह्यूमन है, आप जो भी खाते हो, जो भी खाते हो वो एब्जॉर्ब होकर कहां जाता है? सारा का सारा एब्जॉर्ब होकर के आप जानते हो लीवर के पास जाता है, लीवर के पास। और कौन लेके जाता है? ये लेके जाती है हेपेटिक पोर्टल वेन। यानी लीवर का कनेक्शन कहीं ना कहीं हेपेटिक पोर्टल वेन से है। हेपेटिक पोर्टल वेन से लीवर का कनेक्शन है, मतलब लीवर की हर सेल का कनेक्शन है। इसके अलावा लीवर से और क्या निकल रही है आप जानते हो? बाइल डक्ट भी पास आउट हो रही है लीवर से, भाई बाइल डक्ट भी निकल रही है, यानी बाइल डक्ट। तो लिवर की हर सेल का कनेक्शन बाइल डक्ट से होगा। लिवर एक ऑर्गन है, तो ऑर्गन है तो नो डाउट इसके पास एक आर्टरी आएगी, हेपेट, हेपेटिक आर्टरी। इसके पास से एक वेन वापस जाएगी, हेपेटिक वेन। यानी यहां पर एक हेपेटिक आर्टरी भी होती है और एक हेपेटिक वेन भी होती है। मतलब लिवर का कनेक्शन एक दो नहीं, चार प्रकार की, फोर टाइप की डक्ट से है। लिवर का कनेक्शन अगर फोर डक्ट से है तो लिवर की हर यूनिट का कनेक्शन फोर डक्ट से होगा, क्योंकि लिवर को कट कर दोगे तो अगेन रीजनरेट कर जाता नहीं। इंटरनल लिवर का स्ट्रक्चर एक जैसा ही है, बेंजीन रिंग लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। तो लिवर में ध्यान रखना है आपको, जो हेपेटिक वेन है ये एक होती है, जबकि हेपेटिक आर्टरी, बाइल डक्ट और हेपेटिक पोर्टल वेन ये लिवर की हर यूनिट में पोर्टल ट्राइड बनाने का काम करते हैं। समझ में आ गया होगा कि कनेक्शन किस तरीके से मैं समझाना चाह रहा था। तो ये हो गया बेटा पूरा एकदम क्लियर। लिवर में यही दे रखा है, पेनक्रियाज में तो कुछ दे नहीं रखा इन्होंने खास, बस ध्यान रखना है आपको सी शेप ड्यूडेनम के बीच में या दो लिम्स के बीच में पेनक्रियाज लगा हुआ होता है। ये एक हेट्रोक्राइन ग्लैंड है बेटा। हेट्रो का मतलब एक्सोक्राइन भी होती है और एंडोक्राइन भी होती है। एक्सोक्राइन पार्ट की जो यूनिट है एसिनी, एंडोक्राइन की पार्ट की यूनिट है islets of Langerhans. Exocrine part pancreatic juice release करती है, जबकि एंडोक्राइन पार्ट आप जानते हो ये थ्री टाइप के सेल्स होते हैं, अल्फा सेल्स, बीटा सेल्स और डेल्टा सेल्स। हम हार्मोन में डिटेल में पढ़ा देते हैं इसको। ये ग्लूकागॉन, जबकि बीटा सेल इंसुलिन, जबकि डेल्टा सेल सोमैटोस्टैटिन, सोमैटोस्टैटिन। ग्लू, ग्लूकागॉन आप जानते हो ग्लूकोज लेवल बढ़ाता है, इंसुलिन ग्लूकोज लेवल घटाता है, सोमैटोस्टैटिन दोनों के सिक्रेशन को इनहिबिट करके रखता है, सप्रेस करके रखता है, ठीक है। तो इसीलिए इसको एंडोक्राइन पार्ट बोलते हैं, क्योंकि हार्मोन रिलीज करता है, तीनों के तीनों हार्मोन हैं। ये हमारा पेनक्रियास भी फिनिश। अब मैंने बताया ना क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट थी जिसको मैंने बहुत ज्यादा फोकस किया। मैंने टीथ को बहुत डिटेल में लेके गया क्योंकि वहां से क्वेश्चन आएगा, गैस्ट्रिक ग्लैंड को बहुत प्रॉपर लेके गया क्योंकि वहां से क्वेश्चन आएगा। अब थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, ठीक है, प्रोसेस ऑफ digestion, यहां से क्वेश्चन आएगा। वेरी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उनको मैं बहुत ज्यादा फोकस कर रहा हूं, ठीक है। बात बाकी का तो हम लेके चल ही रहे हैं।
एनसीईआरटी तो आपको पूरी के क्लियर करा ही रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोसेस ऑफ digestion. मानो ये ह्यूमन है, ये ऐसे ऐसे स्टमक, ठीक है, समझना, जब फूड आप माउथ में लेके जाते हो तो उसको चबाते हो, चबाओगे तो छोटे छोटे गोले बनेंगे, ठीक है। फिर यहां से फूड स्टमक में जाएगा, ये गोले कहां जाएंगे? स्टमक में जाएंगे, ठीक है। यहां से digestion स्टार्ट होगा, फिर ये इंटेस्टाइन में जाएंगे और इंटेस्टाइन में जाकर के ये बहुत छोटे पार्टिकल में कन्वर्ट हो जाएंगे जिनका Absorption हो जाएगा आगे जाकर के। यही तो है digestion. यानी सबसे पहले आप क्या करते हो, खाने को इंजेक्शन करते हो, फिर इसको निगलते हो, डीग्लूटिनेट करते हो इसोफेगस में, कर दिया। फिर स्टमक से इंटेस्टाइन में एंटर करता है, ठीक है, वहां पर इसका digestion होता है, तब जाकर के इसका Absorption होता है और फाइनली अनडाइजेस्टेड फूड बाहर निकल जाता है। ये पूरी मैकेनिज्म है। तो पहले तो हम बताएंगे आपको कहां पर किसको क्या बोल रहे हैं, ठीक है। ये फूड है, सबसे फर्स्ट में स्टेप आप, अच्छा पहले दो तीन चीजें बताते हैं आपको। माउथ में जो फूड है इसको हम क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे बोलस। पहला, जब आप माउथ में गोले गोले बनाओगे बेटा इसको बोलस बोलते हैं। जब स्टमक में पहुंचता है तब इसको हम क्या बोलते हैं, काइम। जब ये फूड इंटेस्टाइन में पहुंचता है, समझना, तब क्या बोलते हैं इसको, काइल। आप समझना, तो मैं बात कर रहा हूं फूड की कि कहां पर फूड को हम क्या बोलने वाले हैं, ठीक है। तो फूड की अगर बात आती है तो यहां तक मुझे लगता नहीं कोई डाउट आपको हो रहा होगा कि स्टमक में क्या बोलेंगे, इंटेस्टाइन में क्या बोलेंगे और ठीक है यहां पर क्या बोलेंगे इसको। तो एक बात क्लियर है प्रोसेस ऑफ digestion के अंदर कि काइम कहां पर बोलने वाले हैं, काइल कहां पर बोलने वाले हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तीन बातें, काइम भी क्लियर हो गया आपका, काइल भी क्लियर हो गया, ठीक है। अब अंतर क्या है, स्टमक में फूड को हम काइम नहीं बोलेंगे, स्टमक में एसिडिक फूड को बोलेंगे, एसिडिक फूड को। इंटेस्टाइन में पहुंचने के बाद इसको हम काइल नहीं बोलेंगे, इंटेस्टाइन में एल्कलाइन फूड को बोलेंगे। ये तीनों बात ध्यान रखनी है, एल्कलाइन फूड, एसिडिक फूड, ठीक है। चलो ठीक है, तो तीनों बात समझ में आ गई बेटा। सबसे पहले बोलस, बोलस कन्वर्ट किसमें होगा, bolus convert into chyme, chyme convert into chyle. चलो ठीक है, अब स्टेप पर आता हूं मैं।
ग्रीन कलर लेते हैं। देखो सबसे पहले नंबर वन स्टेप पे क्या हो रहा है, इंजेशन ऑफ फूड। इंजेशन, ये हो रहा है ingestion of food, first step. फिर क्या हो रहा है भाई, आप इसको निगल रहे हो, डीग्लूटिनेशन। नंबर टू, डी ग्लूटेशन, डीग्लूटेशन खाने को निगलने की मैकेनिज्म को बोलते हैं, ठीक है। फिर क्या स्टेप हो रही है नंबर थर्ड, नंबर थर्ड पर डीग्लूटिनेट होने के बाद digestion ऑफ फूड चल रहा है। ये क्या चल रहा है, digestion ऑफ फूड। फिर क्या चल रहा है बेटा, आफ्टर digestion क्या होगा, यहां से Absorption होगा, absorption of food. After absorption क्या होने वाला है फूड के, आफ्टर Absorption क्या करने वाले हो आप, इसको एसिमिलेट करोगे, एसिमिलेशन ऑफ फूड। यानी सबसे पहले आपने फूड को माउथ में इंटेक किया जिसके बोलस बनाए, ठीक है। ये बोलस आपने डीग्लूटिनेट किए, स्टमक में गए, स्टमक में कौन था, एसिडिक। एसिडिक मीडियम में जाकर के ये एचसीएल था, ये काइम में कन्वर्ट हो गया। एसिडिक फूड को काइम बोलते हैं। अब ये काइम एंटर कहां करेगा, जब तक ये यहां पर है, समझना काइम है, एसिडिक है तब तक तो काइम ही है, आप समझना मेरी बात। यहां पर भी जब तक एसिडिक है तब तक तो काइम ही बोलेंगे, ये भी काइम ही है जब तक एसिडिक है। पर जब एल्कलाइन हो जाएगा, ये क्वेश्चन एनसीईआरटी की लाइन है कि पेनक्रिएटिक जूस काइम के ऊपर वर्क करता है या काइल के ऊपर वर्क करता है, ऑलवेज काइम के ऊपर वर्क करता है, क्योंकि जब पहले उसको एसिडिक को एल्कलाइन में कन्वर्ट करेगा तब जाकर के digestion की मैकेनिज्म स्टार्ट होगी। तो ध्यान रखना है, पोजीशन से मतलब नहीं है, मीडियम से मतलब है। एसिडिक फूड स्टमक में हो, इंटेस्टाइन में हो, काइल कहलाएगा। एल्कलाइन फूड कहीं पर भी हो इस पूरे ट्रैक के अंदर, ठीक है, एसिडिक फूड, ठीक है, काइम कहलाएगा और एल्कलाइन फूड काइल कहलाएगा। आप समझ में आ गया ना? तो वही लिखा है मैंने, काइल मतलब एल्कलाइन, काइम मतलब एसिडिक। यहां तक क्लियर हो गया होगा, मैकेनिज्म समझ में आ गया। एसिमिलेशन का मतलब होता है आफ्टर Absorption फूड का जो भी कुछ बॉडी में होता है वो एसिमिलेशन होता है। वही कार्बोहाइड्रेट एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, फैट स्टोर होते हैं, प्रोटीन बॉडी बिल्डिंग ब्लॉकिंग का काम करते हैं, एसिमिलेशन। और फाइनली अनडाइजेस्टेड फूड का बाहर निकलना, डेफिकेशन। नंबर सिक्स, डेफिकेशन, डेफिकेशन यानी फीसिस की फॉर्म में फूड का बाहर निकल जाना डेफिकेशन कहलाता है। तो ये पूरी मैकेनिज्म है जिसको हम स्टेप बाय स्टेप लेके चल रहे हैं। हमारे चार फूड हैं बेटा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट एंड फैट। इन चारों को हम डाइजेस्ट कर रहे हैं बेटा स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। अब समझने की कोशिश करना, एक घंटे बत्तीस मिनट, चलो खैर थोड़ा सा टाइम ज्यादा जाएगा पर ये इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है, समझनी होगी आपको। तो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, डाइजेशन ऑफ प्रोटीन। तो प्रोटीन के डाइजेशन में सबसे पहले क्या करोगे आप, एक्टिवेशन ऑफ जाइमोजन, क्योंकि प्रोटीन का डाइजेशन होगा तो जाइमोजन की फॉर्म में ही होगा एंजाइम। तो यहां पर एक्टिवेशन ऑफ जाइमोजन की बात करते हैं तो दो चीजें हैं, एक गैस्ट्रिक जूस और एक पैनक्रियाटिक जूस, ठीक है। तो जाइमोजन कहां कहां मिलेंगे, एक तो गैस्ट्रिक जूस में, गैस्ट्रिक जूस और पैनक्रियाटिक जूस। इंटेस्टाइनल जूस में जाइमोजन नहीं होते, एक्टिवेटेड एंजाइम ही होते हैं, यहीं पर ही इनएक्टिवेटेड एंजाइम जाइमोजन होते हैं। तो गैस्ट्रिक जूस में एक्टिवेशन करा दो और पैनक्रियाटिक जूस में, स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। और हम गैस्ट्रिक जूस की बात करते हैं, ठीक है, तो गैस्ट्रिक जूस में समझना मेरी बात, सबसे पहले क्या होगा आप जानते हो, पेप्सिनोजन, पेप्सिनोजन, और सेकंड एंजाइम क्या होगा यहां पर, प्रोरेनिन, प्रोरेनिन, भाई प्रो लगा हुआ है इनएक्टिव फॉर्म, ओजन लगा हुआ है इनएक्टिव फॉर्म, तो इनको सबसे पहले क्या करना है, हमें एक्टिवेट करना है। एक्टिवेशन किसके थ्रू होगा, एच सी एल। ये एच सी एल इनको एक्टिवेट करेगा, तब जाकर के ये कन्वर्ट होंगे, pepsinogen convert into pepsin, prorenin convert into rennin, हो गया एक्टिवेशन, ठीक है। रेनिन का रोल मैं यही एक्सप्लेन कर देता हूं क्योंकि आगे जाकर के रेनिन की रिक्वायरमेंट, क्योंकि रेनिन सिर्फ इन्फेंट में होता है, ठीक है, हमारे अंदर रेनिन नहीं होता। तो रेनिन करता क्या है ये भी देख लो। आप जब मिल्क प्रोटीन खाते हो ना, तो मिल्क प्रोटीन की सिर्फ कर्डलिंग करता है और कुछ भी नहीं करता। कर्डलिंग ऑफ मिल्क के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है रेनिन। जैसे रेनिन करता क्या है, milk protein casein, milk protein, इस मिल्क प्रोटीन को सबसे पहले ये रेनिन किसमें कन्वर्ट करेगा, ये कन्वर्ट करेगा, ठीक है, calcium paracaseinate, calcium paracaseinate, calcium paracaseinate, भाई कैसीन कन्वर्ट होगा पैराकैसीन के अंदर, पैराकैसीन कैल्शियम से मिलकर कैल्शियम पैराकैसीनेट, ठीक है, और कैल्शियम पैराकैसीनेट का बनना ही कहलाता है कर्डलिंग ऑफ मिल्क, इसी को बोलते हैं दूध का दही में परिवर्तन, कर्डलिंग ऑफ मिल्क, यानी कर्डलिंग हो गई, दूध दही में परिवर्तित हो गया, चेंज हो गया। तो रेनिन का रोल तो सिर्फ दूध को दही में परिवर्तन यानी कर्डलिंग, यानी उसको समझ, तभी छोटे बच्चे को देखा होगा जब मिल्क इंटेक करके वॉमिटिंग करता है तो फटा हुआ दूध निकलता है, वो रेनिन के इंटरेक्शन से। आपको कोई सर हमारे अंदर कौन करता है? भाई हमारे अंदर एचसीएल है, वो दूध को फाड़ लेता है, ठीक है। पर इतना अच्छे, यानी आप समझना कि दूध को दही में कन्वर्ट करने के दो तरीके हैं, एक तो नींबू डाल दो फट गया, वो भी दही जैसा ही है। एक आप प्रॉपर उसमें लैक्टोबैसिलस डालो तो प्रॉपर तरीके से, अगर लैक्टोबैसिलस के थ्रू करोगे तो प्रॉपर वो कर्डलिंग होगी। तो नेचर ने छोटे बच्चों को रेनिन दिया है, इन्फेंट को, वन ईयर तक के बेबी को, जो प्रॉपर तरीके से मिल्क कर्डलिंग करके उसकी पूरी एनर्जी को बच्चे को देता है, ठीक है, क्योंकि वो सिर्फ मिल्क पर डिपेंड है, हम खाली मिल्क पर डिपेंड नहीं है, तो हमारे अंदर रेनिन नहीं होता, हम मिल्क से कुछ चीज़ें ले लेते हैं, पर हम हंड्रेड परसेंट मिल्क पर डिपेंड नहीं रह सकते क्योंकि हमारे पास रेनिन नहीं है। समझ रहे हो ना मेरी बात? तो रेनिन का काम क्या होता है? मिल्क प्रोटीन कैसीन का कैल्शियम पैराकैसिनेट में कन्वर्जन, कर्डलिंग ऑफ मिल्क, बस। पेप्सिन क्या करता है हम आगे बताएंगे। और अच्छा आप इसको भी एक्टिवेट कराओ। पेनक्रेटिक जूस में बात करते हैं तो तीन एंजाइम होते हैं पेनक्रेटिक जूस में, उनका एक्टिवेशन कर लो। पहले ट्रिप्सिनोजन, ओजन लगा हुआ है inactive form, chymotrypsinogen and procarboxypeptidase, pro carboxy peptidase. ये तीन एंजाइम होते हैं बेटा, जिसमें हम ट्रिप्सिनोजन को सबसे पहले एक्टिवेट कर देते हैं। ट्रिप्सिनोजन जब एक्टिव होगा, ट्रिप्सिन कौन करता है? एंटेरोकाइनेज, एंटेरोकाइनेज, ठीक है। अब रिमेनिंग को एक्टिवेट करने के लिए कौन चाहिए? खुद ट्रिप्सिन ही रिमेनिंग को एक्टिवेट कर लेता है, यानी काइमोट्रिप्सिनोजन काइमोट्रिप्सिन में कन्वर्ट हो गया, ओजन हट जाएगा, प्रो यहां से हट जाएगा, कार्बोक्सी पेप्टाइडेज बन जाएगा। मतलब एंटेरोकाइनेज का काम होता है ट्रिप्सिनोजन को ट्रिप्सिन में कन्वर्ट करना, फिर रिमेनिंग को एक्टिवेट करने के लिए ट्रिप्सिन रिस्पॉन्सिबल होता है। ट्रिप्सिन काइमोट्रिप्सिन और प्रोकार्बोक्सी पेप्टाइडेज को कन्वर्ट कर देगा, ओजन हटा दो काइमोट्रिप्सिन, प्रो हटा दो कार्बोक्सी पेप्टाइडेज। ये हो गया एक्टिवेशन। बस एक्टिवेशन में ध्यान रखना है, एंटेरोकाइनेज ट्रिप्सिनोजन को एक्टिवेट करता है, रिमेनिंग को एक्टिवेट करने के लिए खुद ट्रिप्सिन रिस्पॉन्सिबल होता है। तो दोनों जूस का एक्टिवेशन हो गया। यहां पर एचसीएल एक्टिवेशन में पार्टिसिपेट करता है, यहां पर एंटेरोकाइनेज और ट्रिप्सिन एक्टिवेशन में पार्टिसिपेट करते हैं। अब स्टार्ट करते हैं प्रोसेस, कैसे digestion होगा। भैया आपने प्रोटीन खाई, ठीक है, इंटेक की प्रोटीन आपने अपने बॉडी में। प्रोटीन का digestion पहले होता कहां है पता होना चाहिए। ये माउथ में होता है बेटा और ड्यूडेनम में।
बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चल रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले आपने प्रोटीन इंटेक की, तो प्रोटीन इंटेक करोगे तो प्रोटीन ब्रेक होगी, प्रोटीन टूटेगी। किसमें टूटेगी? अब आप देखो आपके सामने प्रोटीन का ब्रेकडाउन किसमें होने वाला है? प्रोटीन का ब्रेकडाउन होने वाला है, ठीक है, पेप्टॉन्स प्लस प्रोटियोसिस में। प्रोटीन के भाई प्रोटीन एक पॉलीपेप्टाइड है, मोतियों की माला है, ये टूटेगी छोटे छोटे टुकड़ों में, पेप्टॉन्स और प्रोटियोस। जरूरी तो नहीं सारी ही प्रोटीन टूट जाए, कुछ टूटेगी कुछ बचेगी, रिमेनिंग रिमेनिंग प्रोटीन यहां लिख देते हैं, ठीक है। यानी समझना, माउथ लिख दिया, sorry, stomach and duodenum. Protein का digestion कहां से स्टार्ट होता है? स्टमक से, ठीक है। स्टमक में और ड्यूडेनम में प्रोटीन का digestion होगा। तो स्टमक में सबसे पहले क्या होगा भाई, कौन सा जूस निकलता है स्टमक से? Gastric juice, gastric juice. Gastric juice में कौन सा एंजाइम? यहां दो एंजाइम काम करेंगे, ठीक है। एक तो आप जानते हो पेप्सिन, और अगर रेनिन है तो रेनिन, ठीक है, रेनिन तो बस कर्डलिंग करता है, मेन पेप्सिन ही वर्क, ब्रेक ब्रेकडाउन का काम तो पेप्सिन ही करेगा, ठीक है। ब्रेकडाउन के लिए तो पेप्सिन ही रिस्पॉन्सिबल होगा, पेप्सिन। पेप्सिन क्या काम करेगा? पेप्सिन इन प्रोटीन को तोड़ेगा पेप्टॉन्स और प्रोटियोसिस में, कुछ को तोड़ पाएगा, कुछ रह जाएंगे रिमेनिंग प्रोटीन। अब आगे आ जाओ, गैस्ट्रिक जूस किस पीएच पर काम करता है? गैस्ट्रिक जूस ये पीएच पर काम करता है, सारा खेल पीएच का है। स्टमक की पीएच कितनी होती है? टू टू थ्री, ठीक है। अब रिमेनिंग आगे बढ़ते हैं, अब ये कहां पहुंचेंगे बेटा स्टमक के बाद? ड्यूडेनम में। अब ड्यूडेनम में कौन एक्ट होगा इनके ऊपर? अब ड्यूडेनम में वर्क करने वाला है यहां पर, किसमें टूटेंगे ड्यूडेनम के? मैं समझना मेरी बात, जो पेप्टॉन और प्रोटियोज है, पहले प्रोटीन की बात कर लेते हैं, रिमेनिंग प्रोटीन है उसको तोड़ने के लिए यहां पर ट्रप्सिन होगा, ठीक है। नंबर वन कौन सा आएगा? ट्रप्सिन। सबसे पहले हम बात करते हैं ट्रप्सिन की। ट्रप्सिन किस पर वर्क करेगा? ट्रप्सिन वर्क करेगा रिमेनिंग प्रोटीन के ऊपर, ठीक है। इसके अलावा मैंने दो एंजाइम और बताए थे आपको, कार्बोक्सी पेप्टाइडेज, ठीक है, काइमोट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन प्लस कार्बोक्सी पेप्टाइडेज, कार्बोक्सी ये तीनों एंजाइम जिसमें कार्बोक्सी पेप्टाइडेज और काइमोट्रिप्सिन, ये तो वर्क करेंगे पेप्टॉन्स और प्रोटियोसिस के ऊपर, ठीक है। ट्रिप्सिन वर्क करेगा प्रोटीन के ऊपर, यानी आगे जाकर प्रोटीन फिर ये रिमेनिंग प्रोटीन टूटेगी किसके अंदर, पेप्टॉन्स और प्रोटियोसिस में। ये तो टूट जाएगी इसमें पेप्टॉन्स प्लस प्रोटियोसिस के अंदर, ठीक है। और जो पेप्टोन और प्रोटियोसिस थे बेटा, छोटे छोटे टुकड़े प्रोटीन के, इनको काइमोट्रिप्सिन और कार्बोक्सी पेप्टाइडेज फर्दर तोड़ देंगे किसमें, दो अमाइनो एसिड के टुकड़ों में, यानी डाईपेप्टाइड, डाई पेप्टाइड्स प्लस कुछ अमाइनो एसिड भी मिल जाएंगे एंड अमाइनो एसिड। यानी अब ये किस, ये किस, कौन सा जूस वर्क कर रहा है यहां पर, आप बोलोगे यहां वर्क कर रहा है पैनक्रेटिक जूस। पैनक्रेटिक जूस किस पीएच पर वर्क कर रहा है, 7.6 पीएच पर वर्क कर रहा है, अप्रोक्सीमेटली 7.8 लिख लो, 7.8। तो ये पैनक्रेटिक जूस की बात आ गई, ये गैस्ट्रिक जूस की बात थी, ठीक है। तो पैनक्रेटिक जूस के तीनों एंजाइम आपके सामने, कार्बोक्सी पेप्टाइडेज, काइमोट्रिप्सिन, ठीक है, और ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन ने रिमेनिंग प्रोटीन को पेप्टोन और प्रोटीओज में तोड़ लिया, काइमोट्रिप्सिन कार्बोक्सी पेप्टाइडेज ने इन टुकड़ों को फर्दर डाइपेप्टाइड और अमाइनो एसिड में तोड़ लिया, ठीक है। अब क्या होगा, अब देखो, अब बात आएगी नंबर थर्ड, इन पर वर्क कौन करने वाला है, इन पर वर्क करेगा इंटेस्टाइनल एंजाइम। अब इंटेस्टाइनल एंजाइम क्या करने वाले हैं, इनको फर्दर तोड़ने वाले हैं। किसमें तोड़ने वाले हैं, अब देखो सबसे पहले क्या होगा, देखो इंटेस्टाइन में दो एंजाइम बताने वाला हूं इंटेस्टाइनल जूस में। नंबर वन अमाइनोपेप्टाइडेज, अमाइनो पेप्टाइडेज नंबर वन, और दूसरा था डाईपेप्टाइडेज, डाई। ये दोनों के दोनों किसमें मिलते हैं, ये मिलते हैं बेटा इंटेस्टाइनल जूस, इंटेस्टाइनल जूस। तो इंटेस्टाइनल जूस में जो एंजाइम होते हैं दो होते हैं बेटा, अमाइनोपेप्टाइडेज और डाईपेप्टाइडेज। देखो गैस्ट्रिक जूस में ओनली पेप्सिन वर्क करेगा और रेनिन का काम तो सिर्फ कर्डलिंग था, ठीक है। तो पेप्सिन ने प्रोटीन को तोड़ दिया पेप्टोन और प्रोटियोज में, पर कुछ प्रोटीन बचेगी। फिर पैनक्रेटिक जूस ने क्या काम किया, इनके तीन एंजाइम थे, ट्रिप्सिन तो काम करेगा रिमेनिंग प्रोटीन के ऊपर, और काइमोट्रिप्सिन और कार्बोक्सी पेप्टाइडेज ये पेप्टोन और प्रोटियोस को तोड़ देंगे डाईपेप्टाइड और अमाइनो एसिड के अंदर, ठीक है। पेप्टोन और प्रोटियोसिस बचे। अब इन पेप्टोन और प्रोटियोसिस को तोड़ने वाला काम, यानी जो काम यहां ट्रिप्सिन कर रहा था, ठीक है, सॉरी जो काम यहां पर कार्बोक्सी पेप्टाइडेज और ये कर रहे थे, वही काम यहां पर अमाइनो पेप्टाइडेज करेगा। अमाइनो पेप्टाइडेज इन पेप्टोन और प्रोटियोसिस पर वर्क करेंगे, अमाइनो पेप्टाइडेज, और वर्क करके इसको तोड़ देंगे अगेन डाईपेप्टाइड और अमाइनो एसिड में। यानी अब टूट जाएगा यहां पर क्या, डाई।
Peptides plus amino acid. और ऑलरेडी पहले तो डाईपेप्टाइड अमाइनो एसिड बन ही चुके थे, यानी अमाइनो पेप्टाइड तो वर्क करेगा इसके ऊपर और बचेगा क्या, डाईपेप्टाइडेज। ये डाईपेप्टाइडेज सारे के सारे डाईपेप्टाइड को तोड़ देगा और फाइनली हमें क्या मिलने वाला है यहां पर, फाइनली हमें यहां मिलने वाले हैं अमाइनो एसिड। ठीक है, समझ में आ गया होगा कि स्टेप बाय स्टेप चल रहा हूं मैं। भाई प्रोटीन स्टमक में डाइजेस्ट होती है और ड्यूडेनम में। ड्यूडेनम में ध्यान रखना है आपको, पेनक्रियाटिक जूस भी ओपन करता है और इंटेस्टाइनल जूस भी मिलता है। प्रोटीन टूटेगी, पेप्टोन और प्रोटियोसिस और कुछ रिमेनिंग प्रोटीन रह जाएगी। कौन तोड़ेगा? पेप्सिन स्टमक के अंदर। पैनक्रियाटिक जूस में कार्बोक्सीपेप्टाइडेज, काइमोट्रिप्सिन और ट्रिप्सिन तीनों होते हैं। ठीक है, ट्रिप्सिन रिमेनिंग प्रोटीन पर वर्क करके पेप्टोन और प्रोटियोसिस में तोड़ देगा। ये दोनों इन पेप्टोन और प्रोटियोसिस को डाइपेप्टाइड और अमाइनो एसिड में तोड़ देंगे। क्लियर है बिल्कुल। अब इस पेप्टोन और प्रोटियोसिस को तोड़ने के लिए अमाइनो पेप्टाइडेज तोड़ दिया डाइपेप्टाइड के अंदर और अमाइनो एसिड के अंदर, और रिमेनिंग डाइपेप्टाइड भी आ गए। इन सारे डाइपेप्टाइड को तोड़ने के लिए डाइपेप्टाइडेज, फाइनल अमाइनो एसिड आपको मिल गए। कंप्लीट digestion ऑफ प्रोटीन, कुछ भी नहीं बचा प्रोटीन के digestion के अंदर। तो तीनों जूस का मैंने इंटरेक्शन करा दिया, किस किस पीएच पर काम कर रहे हैं, तो ये भी 7.8 पे ही वर्क करता है, 7.8 पर, ये भी 7.8 पर, ये 2 टू 3 पीएच, ध्यान रखना है आपको। Digestion ऑफ स्टार्च, स्टार्च एक पॉलीसैकेराइड है, आप जानते हो, ठीक है। चैप्टर बहुत बड़ा है, ठीक है, कोशिश कर रहे हैं इसको एक लेक्चर में खत्म करने की, ठीक है, बट आप समझने की कोशिश करना, कंसेप्ट एक भी नहीं छूटेगा आपका, ठीक है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है digestion ऑफ स्टार्च। स्टार्च का digestion कहां कहां होता है बेटा? माउथ, ठीक है, और ड्यूडेनम, दोनों जगह होगा। तो माउथ के अंदर कौन होगा बेटा? आप बोलोगे सलाइवरी जूस। तो सलाइवरी जूस क्या काम करने वाला है भाई? पीएच पता होनी चाहिए, माउथ में किस पीएच पर वर्क होता है? 6.8 पर। क्या काम होगा? स्टार्च। किसमें ब्रेक होगा बेटा? ये टूटेगा माल्टोज। भाई स्टार्च क्या है? पॉलीसैकेराइड। माल्टोज क्या है? डाइसैकेराइड, डाइसैकेराइड, ये आप जानते हो। तो इसको ब्रेक करने के लिए कौन सा एंजाइम होगा यहां पर? एंजाइम मैंने बता दिया यहां पर, pancreatic, sorry salivary amylase, salivary, और उसको क्या बोलते हैं? टाइलिन भी बोलते हैं।
It is also called ptyalin, salivary amylase या टाइलिन कुछ भी बोल सकते हो उसको आप, ठीक है। ये क्या काम करेगा? ये 6.8 पीएच पर स्टार्च को माल्टोज में, पर कितना स्टार्च? ओनली, ओनली 30% स्टार्च, क्योंकि रिमेनिंग कौन तोड़ेगा? आप बोलोगे पेनक्रियाटिक जूस में मिलने वाला पेनक्रियाटिक एमाइलेज। किस पीएच पर? अब यहां पीएच चेंज हो गई, पीएच हो गई यहां पर 7.8। इस 7.8 पीएच पर बेटा रिमेनिंग स्टार्च, रिमेनिंग जो बचा हुआ था, यानी कितना remaining? Remaining 70%, remaining 70% starch again break होगा बेटा किसमें? अगेन माल्टोज में। क्लियर है बिल्कुल। अब यहां पर कौन सा एंजाइम होगा? अब यहां पर पेनक्रियाटिक एमाइलेज होगा। किस पीएच पे ब्रेक किया? 7.8, यानी यहां पर भी एमाइलेज है, यहां पर भी एमाइलेज है, यहां पर भी स्टार्च है, यहां पर भी स्टार्च है, यहां पर भी माल्टोज, यहां भी माल्टोज। अंतर क्या है? पीएच का। ये एनसीईआरटी की लाइन डायरेक्टली क्वेश्चन मिलता है। ओनली पीएच का डिफरेंस है और कोई डिफरेंस नहीं है। माल्टोज कंप्लीट digestion नहीं हुआ, ये डाइसैकेराइड है, इसको फर्दर तोड़ना होता है तो आप चाहिए आपको इंटेस्टाइनल जूस। अब इंटेस्टाइनल जूस की बारी आई, सक्कस एंटेरिकस बोलते हैं इंटेस्टाइनल जूस को। इंटेस्टाइनल जूस में होता है माल्टोज को तोड़ने वाला माल्टेज, ये इंटेस्टाइनल जूस में होता है। ये माल्टेज क्या काम करेगा? इस माल्टोज को किसमें ब्रेक करने वाला है? ये ब्रेक करने वाला है ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज। यानी अब हो गया कंप्लीट digestion, क्योंकि माल्टोज का फॉर्मेशन दो ग्लूकोज की यूनिट से होता है। यानी इस माल्टोज को ग्लूकोज और ग्लूकोज में तोड़ने के लिए maltase which present in intestinal juice. यानी स्टार्च के digestion में तीन तीन ग्लैंड पार्टिसिपेट कर रहे हैं। माउथ में 30% स्टार्च माल्टोज में, ड्यूडेनम में by pancreatic juice remaining 70% starch convert into maltose, maltose disaccharide जो ग्लूकोज ग्लूकोज से मिलकर बना है। अब इंटेस्टाइनल जूस में मिलने वाला माल्टेज इस माल्टोज को तोड़ देगा glucose and glucose, complete digestion of starch, complete digestion हो गया, ठीक है। स्टार्च के बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं लिपिड, तो लिपिड में तीन बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है बेटा। Bile help in emulsification of fat, तो बाइल का मेन रोल क्या है? फैट को इमल्सीफाई करना। ये लाइपेज को भी एक्टिवेट करता है और इसके अंदर एंजाइम नहीं होते, enzymes are absent in bile. तो तीन पे क्वेश्चन आता है, एनसीईआरटी की लाइनें ध्यान रखना। तो अगर हम बात करते हैं फैट का digestion, माउथ में तो लाइपेज था, क्या फैट का digestion करता था? नहीं। स्टमक में भी लाइपेज होता है, गैस्ट्रिक लाइपेज, पर वो भी काम नहीं करता। लाइपेज तभी वर्क करेगा जब, समझना, फैट का इमल्सिफिकेशन हो जाएगा। और इमल्सिफिकेशन कहां होता है? इमल्सिफिकेशन बाइल जूस के थ्रू होता है ड्यूडेनम में। तो अब इमल्सिफिकेशन समझते हैं, इमल्सिफिकेशन होता क्या है।
ठीक है। मानो ये फैट का बड़ा सा ग्लोब्यूल है, ये फैट ग्लोब्यूल है, ठीक है। इसको हम ब्रेक, इसको हम कन्वर्ट करेंगे बेटा फैट ड्रॉपलेट्स के अंदर। कैसे किया हमने, देखो यहां पर हमने जो नंबर वन हमने यहां यूज किया बेटा, नंबर वन लेसिथिन। लेसिथिन एक फॉस्फोलिपिड होता है जो सरफेक्टेंट का काम करता है, सरफेक्टेंट है, ये बाइल में होता है, बाइल जूस में, ठीक है, बाइल जूस। और दूसरा यहां पर होगा बेटा ऑर्गेनिक साल्ट, ठीक है, बाइल सॉल्ट। तो अब एक एक करके समझा रहा हूं। सबसे पहले रोल आया किसका, लेसिथिन। लेसिथिन क्या काम करेगा, इस फैट ग्लोब्यूल के अराउंड अटैच होकर के इसके सरफेस टेंशन को रिड्यूस कर देगा, क्योंकि सरफेस सरफेक्टेंट है। सरफेस टेंशन को जब रिड्यूस कर देगा, सरफेस पे लगने वाला फोर्स खत्म हो गया, तो कॉन्ट्रैक्शन की वजह से बिखर जाएंगे, ठीक है, पर वापस रीअसेंबल भी तो हो जाएंगे। तो ये बाइल सॉल्ट क्या करेंगे, इसके अराउंड अरेंज होंगे, ये बाइल सॉल्ट अगेन इनके अराउंड अरेंज होंगे और अरेंज होकर के इनकी रीअसेंबलिंग को रोकेंगे, यानी इनके अटैचमेंट होते ही, इनके अटैचमेंट होते ही अब ये ड्रॉपलेट अगेन फैट ग्लोब्यूल में कन्वर्ट नहीं हो पाएंगे, ठीक है। तो फैट, तो ये फैट ड्रॉपलेट है बेटा, फैट ड्रॉपलेट का यानी फैट का मथ देना, इमल्सीफाई कर देना, इसी को बोलते हैं इमल्सीफिकेशन ऑफ फैट। किसके थ्रू हो रहा है emulsification of fat? Bile juice के थ्रू हो रहा है। लेसिथिन और bile salt, lecithin surface tension को कम करके इनको स्प्रेडिंग कर देते हैं, देन बाइल सॉल्ट इनकी अराउंड अरेंज होकर के इनकी रीअसेंबलिंग को रोकते हैं। अब बस एक्टिवेशन हो गया। अब ये किसको एक्टिवेट करेगा? Activation of lipase. जब ऐसा हो जाएगा तब लाइपेज का एक्टिवेशन होगा, एक्टिवेशन, एक्टिवेशन ऑफ लाइपेज। अब लाइपेज एक्टिवेट होगा और digestion स्टार्ट होगा। तो पहला स्टेप समझ में आ गया, इमल्सिफिकेशन। अब सेकंड स्टेप में हम ले रहे हैं ब्रेक डाउन ऑफ ट्राइग्लिसराइड, ठीक है। फैट में होते क्या है? ट्राइग्लिसराइड्स। फैट है क्या? ट्राइग्लिसराइड्स, ठीक है। और ट्राइग्लिसराइड आप जानते हो कैसे बनते हैं? अल्कोहल और long chain of fatty acid के एस्टरीफिकेशन से बनते हैं, जिसमें थ्री एस्टर बॉन्ड होते हैं। इन तीन एस्टर बॉन्ड को ही तो तोड़ना है, फैटी एसिड मिल जाएंगे और ग्लिसरॉल मिल जाएगा, ठीक है। तो करते हैं सबसे पहले ब्रेक डाउन ट्राइग्लिसराइड्स।
सबसे पहले इन ट्राइग्लिसराइड्स के ऊपर कौन वर्क करेगा? पेनक्रिएटिक लाइपेज। भाई लाइपेज ट्राइग्लिसराइड में से अगर एक एस्टर बॉन्ड को तोड़ेगा तो डाइग्लिसराइड और फैटी एसिड मिल जाएगा, और दो एस्टर बॉन्ड को तोड़ेगा तो मोनोग्लिसराइड और दो फैटी एसिड मिल जाएंगे। यही तो हो सकता है, ठीक है। तो मैक्सिमम इतना ही हो सकता है, यानी यहां पर आपको मोनोग्लिसराइड मिल सकता है, मोनो, यानी यहां पर आपको मोनोग्लिसराइड्स मिल सकते हैं। हाँ, कुछ डाइग्लिसराइड्स भी मिल सकते हैं, डाई मैक्सिमम तो यहां पर डाई ही मिलेंगे, क्योंकि मोनो को कन्वर्ट करने के लिए तो अगेन एक लाइपेज और आएगा इंटेस्टाइन लाइपेज, यानी यहां पर आपको मिलेंगे डाइग्लिसराइड्स, डाई, ठीक है, और क्या मिलेंगे आपको यहां पर, ठीक है, फैटी एसिड, फैटी एसिड्स। मेरी बात समझना, ट्राइग्लिसराइड का मतलब होता है, अगर मैं डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करूं यहां पर, ठीक है, इस तरीके से थ्री एस्टर बॉन्ड होते हैं, ठीक है, और इनसे फैटी एसिड जुड़े हुए होते हैं, ग्लिसरॉल में फैटी एसिड जुड़े हुए होंगे। डायग्राम बनाई देता हूं आपके लिए, देखो C H two C H C H two O, ठीक है, एच यहां से निकल गया, वहां से ओ एच गया, सी, ठीक है, alkyl group, double bond O C H, ठीक है, इस तरीके से एक फैटी एसिड हो गया। ऐसे ही हम तीनों को बनाएंगे, C double O H, O H गया, ठीक है, डबल बॉन्ड बचेगा, C double bond O R, ऐसे ही O C O R, O C O R. Actual में हुआ क्या, यहां पर ये तीन फैटी एसिड हैं, ये ग्लिसरॉल से जुड़ते हैं और बीच में एस्टर बॉन्ड बन जाता है और ये बन गया ट्राइग्लिसराइड। तो ये ट्राइग्लिसराइड का स्ट्रक्चर इस तरीके से होगा। अब हमें करना क्या है, ऐसे समझ पाओगे, अगर आप एक एस्टर बॉन्ड को तोड़ोगे तो एक फैटी एसिड अलग हो गया और मोनोग्लिसराइड बचेगा। दो को तोड़ोगे तो दो फैटी एसिड अलग हो, अलग हो गए, एक मोनोग्लिसराइड बचेगा। आप समझ गए ना मेरी बात। और तीनों को तोड़ दोगे तो तीन फैटी एसिड अलग हो जाएंगे, एक ग्लिसरॉल रह जाएगा, ठीक है। पर अगर मैं पैनक्रियाटिक लाइपेज की बात करता हूं जो किस पे काम करता है, 7.8 पीएच पर वर्क कर रहा है बेटा, ये एक बॉन्ड तोड़ पाता है, ज्यादा से ज्यादा दो बॉन्ड, पर एक बॉन्ड तो टूटेगा ही टूटेगा यहां पर, ठीक है। यानी एक बॉन्ड टूटेगा तो डाइग्लिसराइड और फैटी एसिड तो मिलेंगे ही मिलेंगे आपको, ठीक है। मोनो भी मिल सकते हैं पर ये तो मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। तो लिख देते हैं मोनोग्लिसराइड भी यहां मिल जाते हैं, प्लस मोनोग्लिसराइड्स, मोनो मैक्सिमम ये चीजें मिल सकती हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अब कौन सा लाइपेज आएगा, अब बात आएगी नेक्स्ट भाई, अब बात करेंगे इसकी पैनक्रियाटिक की बात, इंटेस्टाइनल लाइपेज। इंटेस्टाइनल लाइपेज ये भी 7.8 पे ही काम करेगा इंटेस्टाइनल लाइपेज। अब ये क्या करेगा इंटेस्टाइनल लाइपेज, डाई को तो तोड़ देगा मोनो में, भाई डाई को तो तोड़ेगा मोनो में, मोनो, ठीक है, मोनो को तोड़ेगा ग्लिसरॉल में, जी एल वाई, और फैटी एसिड तो मिल ही रहे थे ना हमें, फैटी एसिड। यानी सबसे पहले ट्राइग्लिसराइड को, ठीक है, पैनक्रियाटिक लाइपेज ने ब्रेक किया डाइग्लिसराइड, मोनोग्लिसराइड और फैटी एसिड में। फिर इंटेस्टाइनल लाइपेज ने डाई को तो तोड़ दिया मोनो में और मोनो को तोड़ दिया ग्लिसरॉल में और फैटी एसिड मिल गए। यानी इतना हमें मिल गया इन दोनों लाइपेज की हेल्प से, यानी ब्रेक डाउन ऑफ ट्राइग्लिसराइड्स हो गया, ठीक है, कर दिया ब्रेक डाउन। अब आगे क्या होगा, अब ये जो पार्ट क्या क्या मिला हमें, मोनोग्लिसराइड्स मिले हमें बेटा, मोनो प्लस हमें डाइग्लिसराइड्स मिले, सॉरी ग्लिसरॉल मिला हमें, फैटी एसिड मिले हमें, प्लस हमें बाइल सॉल्ट, बाइल सॉल्ट्स, ये सब मिल गए बेटा। ये भाई मोनोग्लिसरॉल, फैटी एसिड और बाइल सॉल्ट तो साथ में थे ही ना, इन सब के मिलने से इंटेस्टाइन में कॉन्ट्रैक्शन होता है और कॉन्ट्रैक्शन होने से छोटे छोटे मिसल्स का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है। कराते हैं फॉर्मेशन, ये स्ट्रक्चर बनने चालू हो जाते हैं, इनको मिसल्स बोलते हैं। Formation of micelles, it is absorbing unit of fat. तो अब इनका फॉर्मेशन स्टार्ट हो गया, इन मिसल्स का ये फॉर्मेशन स्टार्ट हो गया।
कॉन्ट्रैक्शन तो हो ही रहे ना, जैसे आप इस सर्फ डालोगे पानी में और आप उसको हाथों से इस तरीके से करोगे तो आपको झाग बन जाएंगे, मिसल्स बन जाएंगे, तो कॉन्ट्रैक्शन तो हो रहे हैं और इन सब के मिलने से ये मिसल्स बन जाते हैं। क्वेश्चन आता है मिसल्स का फॉर्मेशन किस किस के मिलने से होता है? Monoglyceride, glycerol, fatty acid and bile salt, ये क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। तो ये किसका फॉर्मेशन होगा? माइसेल्स का। अब क्या होगा इनका Absorption? अगर मैं Absorption की बात करता हूं तो समझना, इनका Absorption सबसे पहले ये एब्जॉर्ब कहां होंगे? ये हमारी इंटेस्टाइन के जो एपिथेलियल टिश्यू होते हैं ना, उनमें एब्जॉर्ब होंगे, एपिथेलियल टिश्यू में, एपिथेलियम ऑफ इंटेस्टाइन। तो करा देते हैं Absorption, ये एपिथेलियम में एब्जॉर्ब होंगे। तो एपिथेलियम में एब्जॉर्ब होकर के मैंने एक सेल को बाहर निकाला है, अंदर एपिथेलियम में एब्जॉर्ब होकर होगा क्या? एपिथेलियम में जब जाएंगे ये मिसेल्स तो ये कन्वर्ट होंगे बेटा एपिथेलियम के अंदर, किसके अंदर? ये पैकेट्स बनाएंगे, क्योंकि अंदर पैकेट बनते हैं इस तरीके से, प्रोटीन के पैकेट, इनको बोलते हैं काइलोमाइक्रोन। और इनके अंदर बेटा ये ट्राइग्लिसराइड फिर वापस बन जाएंगे, ट्राइग्लिसराइड का फॉर्मेशन अगेन होगा। हमारी बॉडी डायरेक्टली ट्राइग्लिसराइड को एब्जॉर्ब नहीं कर पाती, पर बॉडी को तो चाहिए ट्राइग्लिसराइड, तो पहले ट्राई टूटते हैं मोनोग्लिसरॉल और फैटी एसिड में, ये एब्जॉर्ब होते हैं एपिथेलियम में, एपिथेलियम वापस ट्राइग्लिसराइड का फॉर्मेशन करती है, ठीक है, ये मिसेल्स हो गए, वापस ट्राइग्लिसराइड का फॉर्मेशन करती है, और तब ये कहां हो रहा है? एपिथेलियम ऑफ गट, गट की एपिथेलियम में। तो अब ये जो बन रहे हैं स्ट्रक्चर, इनको क्या बोलते हैं? काइलोमाइक्रोन, काइलोमाइक्रोन। बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंटेस्टाइन की एपिथेलियम में काइलोमाइक्रोन का फॉर्मेशन हो रहा है, यानी Absorption दो बार हो रहा है। फर्स्ट Absorption, ये फर्स्ट Absorption, फर्स्ट Absorption कहां होता है? एपिथेलियम में। अब सेकंड Absorption देखो भाई, आप जानते हो इंटेस्टाइन के अंदर लैक्टेल्स, लिम्फ वेसल्स होते हैं, जिनके चारों तरफ क्या होते हैं? ब्लड कैपिलरीज होते हैं, ये ब्लड कैपिलरीज, ठीक है। अब यहां पर क्या होगा? सेकंड Absorption लिपिड का करा देते हैं, ठीक है। सेकंड कहां होगा? इस एपिथेलियम से इस लैक्टेल्स के अंदर होगा, लिम्फ कैपिलरी में होगा सेकंड Absorption, सेकंड Absorption. तो फर्स्ट Absorption ध्यान रखना है मिसेल्स का होता है एपिथेलियम में, और सेकंड Absorption काइलोमाइक्रोन का होता है, सेकंड Absorption काइलोमाइक्रोन का होगा, जो कहां बन चुके हैं? इस एपिथेलियम के अंदर बन चुके हैं। ये कौन है? काइलोमाइक्रोन। काइलोमाइक्रोन का फॉर्मेशन किससे होता है? आप बोलोगे ये बेटा ये तो है प्रोटीन, इसके अंदर क्या है? ट्राइग्लिसराइड्स, और इन प्रोटीन और ट्राइग्लिसराइड के मिलने से जो स्ट्रक्चर बनता है इसी को क्या बोलते हैं? काइलोमाइक्रोन। काइलो, और ये किसमें एंटर कर रहे हैं? ये lymph capillary, lymph capillary, lymph capillary में एंटर करके ये पोर्टल सिस्टम में चले जा-, ये हमारे लिम्फेटिक सिस्टम में एंटर कर जाते हैं। तो एक बात समझ में आया कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, लिपिड के केस में इमल्सिफिकेशन करते हैं। आफ्टर इमल्सिफिकेशन भाई लाइपेज एक्टिवेट हो जाते हैं, लाइपेज ट्राइग्लिसराइड को मोनो फैटी एसिड, ठीक है, और डाई में तोड़ देते हैं। डाई आगे जाकर के मोनो में टूट जाते हैं और मोनोग्लिसरॉल और फैटी एसिड में टूट जाते हैं। इनसे मीसल्स का फॉर्मेशन होता है और ये मीसल्स सबसे फर्स्ट Absorption कहाँ होगा? एपिथेलियम के अंदर। सेकंड Absorption कहाँ होगा? लैक्टेल्स के अंदर, लिम्फ कैपिलरी के अंदर, ठीक है। फर्स्ट Absorption मीसल्स का, सेकंड Absorption जो हो रहा है वो काइलोमाइक्रोन का हो रहा है, ठीक है। किसका हो रहा है? काइलोमाइक्रोन का हो रहा है। आप समझ पा रहे हो ना मेरी बात? तो अलग अलग चीजों का Absorption अलग अलग जगह हो रहा है, जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यहां कंप्लीट digestion and Absorption भी हो गया, किसका? लिपिड का। Digestion ऑफ न्यूक्लिक एसिड, ये भी दिखा देते हैं एक मिनट के अंदर। भाई न्यूक्लिक एसिड की बात कर रहे हैं हम, तो न्यूक्लिक एसिड में क्या क्या आ गया? डीएनए आ गया और आरएनए आ गया। या तो डीएनए होगा यहां पर डीएनए या आरएनए कराते हैं भाई। भाई न्यूक्लिक एसिड को ब्रेक करने के लिए दो स्टेप। नंबर वन, सबसे पहले न्यूक्लिक एसिड किसमें टूटेगा? न्यूक्लिक एसिड का ब्रेकडाउन होगा बेटा, ठीक है, न्यूक्लियोटाइड्स में, क्योंकि न्यूक्लिक एसिड मोतियों से मिलकर बनी हुई माला है जिसमें हर मोती न्यूक्लियोटाइड है, तीन चीजों के मिलने से बनता है, ठीक है। तो न्यूक्लिक एसिड न्यूक्लियोटाइड में टूटेगा। फिर न्यूक्लियोटाइड को तोड़ने के लिए चाहिए बेटा अगेन, ये न्यूक्लियोटाइड किसमें टूटेंगे? ये न्यूक्लियोटाइड टूटेंगे न्यूक्लियोसाइड, समझाता हूं मैं, न्यूक्लियोसाइड प्लस फॉस्फेट, और फाइनली ये न्यूक्लियोसाइड फिर टूटेंगे, फॉस्फेट बन गया, ये फिर टूटेंगे फाइनली जाकर के Nitrogenous base plus sugar, complete digestion. कैसे अब समझो। सबसे पहले हम लेने वाले हैं यहां पर, ठीक है भाई, न्यूक्लिक एसिड में डीएनए आरएनए होते हैं, तो सबसे पहले बा-, किसकी बात आएगी, पैनक्रियाटिक जूस। पैनक्रियाटिक जूस। अगर हम पैनक्रियाटिक जूस की बात करते हैं तो पैनक्रियाटिक जूस में क्या होता है, आप जानते हो पैनक्रियाटिक जूस में होता है न्यूक्लिएज। ये न्यूक्लिएज जो पैनक्रियाटिक जूस में होते हैं बेटा, वो इस न्यूक्लिक एसिड को तोड़ेंगे न्यूक्लियोटाइड में, ठीक है। न्यूक्लियोटाइड जो तीन चीजों के मिलने से बनते हैं, ठीक है भाई। न्यूक्लियोटाइड में क्या क्या होगा, न्यूक्लियोटाइड में शुगर होती है, न्यूक्लियोटाइड में नाइट्रोजनस बेस होते हैं, न्यूक्लियोटाइड के अंदर और क्या होता है बेटा, फॉस्फेट होता है। इन तीन के मिलने से न्यूक्लियोटाइड बनते हैं। अब बात आएगी पैनक्रियाटिक जूस के बाद किसकी बात आएगी, अब आएगी इंटेस्टाइनल जूस। अगर हम इंटेस्टाइनल जूस की बात करते हैं तो इंटेस्टाइनल जूस में एक नहीं, यहां दो एंजाइम होते हैं, ठीक है। तो इंटेस्टाइनल जूस के दोनों एंजाइम की बात करते हैं। एक तो होगा यहां पर न्यूक्लियोटाइड को तोड़ने के लिए न्यूक्लियोटाइडेज, न्यूक्लियोटाइडेज, और न्यूक्लियोसाइड को तोड़ने के लिए न्यूक्लियोसाइडेज, न्यूक्लियोसाइडेज। यानी न्यूक्लियोटाइडेज न्यूक्लियोटाइड को तोड़ेगा साइड और फॉस्फेट के अंदर, और साइडेज न्यूक्लियोसाइड को तोड़ेगा नाइट्रोजन बेस और शुगर के अंदर। यानी पैनक्रियाटिक जूस का एक एंजाइम न्यूक्लिक एसिड को न्यूक्लियोटाइड में तोड़ेगा, और इंटेस्टाइनल जूस के दो एंजाइम न्यूक्लियोटाइडेज और साइडेज, टाइडेज टाइड को तोड़ेगा और साइडेज साइड को तोड़ेगा। फाइनली ये एब्जॉर्ब हो जाएगा, ये दोनों एब्जॉर्ब हो जाएंगे। Complete digestion of nucleic acid. Clear है बिल्कुल। पीएच आप समझते ही हो, पैनक्रियाटिक जूस 7.8, ठीक है, और इंटेस्टाइनल जूस ऑल्सो 7.8 पीएच पर वर्क करेंगे। यानी न्यूक्लिक एसिड का digestion टोटली एल्कलाइन पीएच पर होगा, यहां एसिड का कोई कंसेप्ट है ही नहीं। Complete digestion of nucleic acid. बिल्कुल। ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड अगेन एक इंपॉर्टेंट लाइन है, ये भी देख लो, ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, ओके। ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड की अगर बात करते हैं तो बस समझना, मैं लिख देता हूं शॉर्ट फॉर्म में कि अगर मैं गैलेक्टोज की बात करता हूं, ठीक है, गैलेक्टोज का जो ट्रांसपोर्ट होता है always secondary active transport, secondary active transport with किसके साथ, with sodium ion, sodium ion के साथ, क्योंकि सोडियम आयन का ट्रांसपोर्ट कैसा होता है, सोडियम आयन का प्राइमरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है, समझाता हूं। पर गैलेक्टोज के साथ साथ और किस किस का सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट हो सकता है, ग्लूकोज का होता है प्लस, ठीक है, अमाइनो एसिड का भी होता है, अमाइनो एसिड, यानी ग्लूकोज और अमाइनो एसिड का जो ट्रांसपोर्ट होता है, ध्यान रखना है आपको, वो सेकेंडरी, गैलेक्टोज का तो ओनली सेकेंडरी, ग्लूकोज और अमाइनो एसिड का भी सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है। सेकेंडरी का मतलब समझना मेरी बात, सोडियम के साथ, चलो समझा ही देते हैं तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखो ये मानो एक प्रोटीन है, इस प्रोटीन के अंदर वन टू थ्री साइट्स हैं, ठीक है। अब इन साइट्स की बात करते हैं तो देखो यहां सोडियम आयन है, सोडियम आयन, सोडियम आयन, इन सोडियम आयन की बाइंडिंग जो होगी ना बेटा, सोडियम आयन की बाइंडिंग तो देखो इसकी एक्टिव इस साइड से हो जाएगी, इसकी दूसरी साइड से भी हो जाएगी, पर एक साइड इसकी खाली रह गई, ये साइड खाली है। इस साइड पर कौन कौन बाइंड कर सकता है, यानी यहां जो सोडियम आयन का ट्रांसपोर्ट हो रहा है, सोडियम आयन का ट्रांसपोर्ट हो रहा है primary active transport, sodium ion का प्राइमरी एक्टिव, क्यों? क्योंकि ये बनी ही प्रोटीन किसके, सोडियम के लिए। पर सोडियम के साथ साथ यहां पर गैलेक्टोज का भी हो सकता है, साथ साथ ग्लूकोज का भी हो सकता है, साथ साथ यहां पर अमाइनो एसिड का भी हो सकता है, अमाइनो एसिड। इन तीन का ट्रा, इनका, इनका ट्रांसपोर्ट है, ये भी हो सकता है इस प्रोटीन के साथ, इसीलिए इन तीनों के ट्रांसपोर्ट को हम बोलते हैं secondary active transport, secondary active transport with sodium ion. Sodium ion के साथ हो रहा है इसलिए इनको सेकेंडरी एक्टिव ट्रांसपोर्ट बोलेंगे, गैलेक्टोज, ग्लूकोज और अमाइनो एसिड, नंबर वन। नंबर टू हम बात करेंगे यहां पर, समझना, नंबर टू फ्रक्टोज, पर फ्रक्टोज के साथ साथ again glucose plus amino acid, इनका ट्रांसपोर्ट जो होता है, अगेन समझना, प्रोटीन यानी इसको बोलते हैं फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट, यानी इनका ट्रांसपोर्ट होगा वो इस प्रोटीन के थ्रू होगा विदाउट एनर्जी, ठीक है। तो यहां पर होगा facilitated, facilitated transport. Facilitated transport की बात करते हैं बेटा, ठीक है, तो यहां विदाउट एटीपी होता है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, समझना number third, lipid, lipid plus again glucose plus amino acid, यानी ग्लूकोज और अमाइनो एसिड का ट्रांसपोर्ट तीनों तरीके से हो रहा है, ठीक है। इसका सिंपल डिफ्यूजन, सिंपल डिफ्यूजन। अब बचते हैं क्या बेटा, वाटर, वाटर ऑलवेज ऑस्मोसिस। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं आइंस, दो टाइप के आयन होते हैं, पॉजिटिव आयन और नेगेटिव आयन। जितने भी पॉजिटिव आयन होते हैं बेटा always active transport, primary active transport, primary active, और जितने भी नेगेटिव आयन होते हैं बेटा ऑलवेज पैसिव ट्रांसपोर्ट। बस ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो एक कॉमन बात है, अगर आपसे कहा जाए गैलेक्टोज का ओनली सेकेंडरी एक्टिव, फ्रक्टोज का ओनली फैसिलिटेटेड, ठीक है, लिपिड का ओनली सिंपल डिफ्यूजन, पर ग्लूकोज अमाइनो एसिड तीनों तरीके से हो रहे हैं। Water only osmosis, positive ion only only primary active और negative ion only passive transport. ये कंसेप्ट आप भूलोगे नहीं आप। लास्ट डिसऑर्डर, डिसऑर्डर में आप देखो ध्यान रखना है जॉन्डिस, ठीक है, आपकी स्किन और आईज येलोइश हो जाती हैं, क्योंकि अगर येलो पिगमेंट का मतलब समझना बिलीरुबिन, अगर आपका लिवर डिफेक्टिव है तो बाइल बाहर नहीं निकलेगा, बाइल में पिगमेंट्स होते हैं बिलीरुबिन ब्लूवर्डिन, वो बॉडी में डिपॉजिट होंगे, वो इंडिकेटर किसके होंगे, जॉन्डिस का, ठीक है। अगर आरबीसी का ब्रेकडाउन बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, तो बिलीरुबिन ब्लूवर्डिन का अमाउंट भी बॉडी में बढ़ता है और उसके बढ़ने से जॉन्डिस होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। वॉमिटिंग, वॉमिटिंग एक रिफ्लेक्स है, स्टमक में भरा हुआ मटेरियल माउथ के थ्रू बाहर आता है, ठीक है, इट इज अ रिफ्लेक्स, इसको वॉमिटिंग बोलते हैं। डायरिया, डायरिया ध्यान रखना है, abnormal frequency of bowel movement, अगर एबनॉर्मल टर्म आएगा abnormal frequency of bowel movement, समझ, एबनॉर्मल का कंटिन्यू फ्रीक्वेंसी हो रही है बोबल मूवमेंट की, ठीक है। And liquidity of faecal discharge, इसको डायरिया बोलते हैं, ठीक है। और समझना मेरी बात, कॉन्स्टिपेशन में क्या होगा?
कॉन्स्टिपेशन में ध्यान रखना, कॉन्स्टिपेशन में ध्यान रखना, बोबल मूवमेंट अकर इरेगुलरली। अब बच्चा यहां कंफ्यूज होगा, अगर बोबल मूवमेंट इरेगुलरली हो रहे हैं, रुक रुक करके हो रहे हैं, यानी ऐसे आ रही है फिर नहीं आ रही है, आ रही है अरे फिर नहीं आ रही है, समझ रहे हो ना, आ, लग रहा है आ रही है पर नहीं आ रही है, मतलब बोबल मूवमेंट इरेगुलर हो रहे हैं, तो समझ रहे हो ना मेरी बात। और अगर कंटिन्यू बोबल मूवमेंट हो रहे हैं, मीन पेट में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, means frequently bowel movement diarrhoea को रिप्रेजेंट करते हैं, और इरेगुलर बोबल मूवमेंट कॉन्स्टिपेशन को लीड करते हैं। कॉन्स्टिपेशन में आप समझते हो वाटर की कमी हो जाए या फूड में फाइबर की कमी हो जाती है तो फूड कोलोन में रिटेन रह जाता है, आगे नहीं पड़ पाता, ठीक है, तो इससे कॉन्स्टिपेशन हो जाता है बेटा। और इनडाइजेशन, अगर मैंने बताया था इनडाइजेशन केस में अगर प्रॉपर एंजाइम नहीं निकल रहे हैं इनडाइजेशन हो जाएगा, ठीक है। एंजाइटी का केस है इनडाइजेशन हो जाएगा, फूड पॉइजनिंग का केस है इनडाइजेशन हो जाएगा, आप स्पाइसी फूड खाते हो इनडाइजेशन हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब इनडाइजेशन को लीड करते हैं, यानी digestion की प्रोसेस को रोकने का काम करते हैं, ठीक है। PEM, protein energy malnutrition, question आता है which of the following disorder included in PEM, आप बोलोगे ठीक है marasmus and kwashiorkor both are included in PEM, जिसमें ध्यान रखना है मरास्मस की अगर मैं बात करता हूं तो मरास्मस, ठीक है, सूखा रोग होता है बेटा, ये इन्फेंट में होता है। क्वाशरकोर की बात करता हूं, ठीक है, ये कहां देखने को मिलता है, इन्फेंट में। ये आप बोलते हो वन से लेकर के फाइव ईयर, ठीक है, वन टू फाइव ईयर, ठीक है, चिल्ड्रन में, भाई एक से लेकर पांच साल के बच्चों में देखने को मिलता है क्वाशरकोर, और इन्फेंट बिलो वन ईयर देखने को मिलता है marasmus. Marasmus due to deficiency of, ठीक है, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है, फैट, यानी खाने की कमी से हो रहा है ये, ओनली और ओनली प्रोटीन, ओनली और ओनली प्रोटीन। दोनों के केस में प्रोटीन की कमी होगी, दोनों के केस में मेंटली और फिजिकली ग्रोथ रुकेगी, रिटार्डेशन होगा। पर मरास्मस के केस में पूरी ओडिमा, पेट नहीं फूलेगा, जबकि क्वाशरकोर के केस में पेट फूल जाता है due to deficiency of protein, ठीक है, ऑस्मो रेगुलेशन बिगड़ जाता है, ठीक है। दोनों के केस में बॉडी सूखती है पर यहां पर पेट फूलता है, बट हाथ पैर, ठीक है, क्योंकि वेस्टेज ऑफ मसल स्टार्ट हो जाता है तो लिम्स थिन हो जाते हैं, ये एक डिफरेंस ध्यान रखना है आपको। ओके बेटा, थैंक यू, कोशिश की है, ठीक है, सिंगल लेक्चर में चैप्टर को खत्म करने की, एनसीईआरटी के सारे पॉइंट मैंने ऐड कर दिए हैं इसके अंदर, ठीक है, फ्लो डायग्राम डायग्राम समझा दिए हैं, मुझे लगता है अच्छे से समझ में आया होगा। थैंक यू बेटा, ऑल द बेस्ट।